शिमारू के नई वडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें हुआ हुआ है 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 अब है अब है रास्ते साथ पाई ले उसको तो छोड़ तेरी क्या लगती है रहे बताओं अधा चलो बता ही देते हैं हुआ कि पाई साथ लगत। हुआ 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 स्टाइब। आगा या बाता हुआ या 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 आगा या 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 य लुप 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 देतू से मैया वर्ला निंदेना मैंने जिसे चाहा वही मिला सजना खाभ जगी सच हुआ मेरा सपना मैंने जिसी चाहा वही मिला सजना खाग जगे सच हुआ मेरा सब्गरा ते दूषी बईयां करिता अनित्रा हरा हरा रहे मेरा घर अंगरा मैंने जिसी चाहा वही मिला सजना खागे जगे सच्छे हुआ मेरा धपना कांसुजी है देवी जैसी कसर जितो है देवता लच्मी के जैसी प्यारी ननंद है लच्मन सादेवर मिला सेवा में लिकी जीवत गुदारों कभी भी न भूलूं धरब अपना मैंने जिसे चाहा वही मिला सजेता खागे जगे सच्छी हुआ मेरा धपना मैंने वावादी जीवत पहपना मैंने चाहा जात उल्स लच्मन वाव जयां स्वर्ग जैसा खर ये मेरा मंदिर है ये प्यार का पूजा से अपनी इस को सवार। अपना यही है मेरा थेराग मुझे मार। में शम्डी तरी सदा सुखी रहे मेरा घर अगना। मैंने जिसे चाहा वही मिला सजना। भाग जगे सच हुआ मेरा सपना। देल पी मईया वरिदा नितना। हरा भरा रहे मेरा घर अगना। मैंने जिसे चाहा वही मिला सजना। भाग जगे सच हुआ मेरा धपना। हुआ मार! अमल चचा, आमछचा, अरे ऐसे ऐसे क्या कर रही हो। एक नजर हमारे तरफ भी देखो अच्छा बाबा अभी तुम लोग मेरा दिमाग में चाटो और बोलो क्या है भगवान का प्रसाद चाट जाएगे अच्छा इसको खाने के बाद किताब बंद करोगे तो अभी पढ़ाए खुद बखुद बेजे में उतर जाएगी पर एक शानी दोगे तो भी डिजरी मिल जाएगी हाँ चाट नोक्री नहीं करोगे तो भी तनका खुद बखुद घर में आ जाएगी तुम लोग मुझे पढ बखुद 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 तो ने अपने इस खजाने से बिकारी को सब कुछ दिया है जन दौलत इसत मगर एक किस के कमी की है और वह शांती इस घर में शांती नहीं है जिस तरह इस अंसार में मर्द के लिए इज़त जरूरी है और अवरत के लिए आबरूश जरूरी है उसी तरह घर के लिए शांती जरूरी है इस घर को शांती दे भगवान बाकी रहना भगवान का अरे कहा गए सब के साम लो कर लो पढ़ाई जा गया है अरे यह कुए में कूद कर मर गए कहा गए अरे सामने कोई आता नहीं क्या बात है चिलाओंगी नहीं तो और क्या करूंगी इस घर में तन्लातों की बूत रहते हैं पात उसे कोई सुनता नहीं तुम मुझे बातें करती है यह मोंसे लातें चलाती हो देखो जी दो उसे फिर उलच रहे हो मैं जहरीले काटों में उलच सकता हूं अगर मैं तुमसे नहीं उलच सकता है मेरे बाप की तौबा है अब दा क्यूं चिला रही है मेरे चश्वा कहा है ए भगवान इसकी अकल की कोछली में तो अंधेरा कर दिया कम अजकम आखों में तो रोशनी देना चाहिए था अरे भागवान तुम्हारे पास है मेरे पास कहा है शरीर की उस उंची कोठली में जहां अकल को होना चाहिए था मगण नहीं है अरे इदर उदर क्या देख रही हो तुम्हारे सर पर रखा हुआ है मालूम है मालूम है जरा सी भूल क्या हुए कि लगे डाट में रात के दस बजे कहा तुमा से एक नीवालत तो नहीं खाया तो खाती कहां से रात को खाना काती तुम सो कहीं और अभी सो के उठी हो को तो एक नोकर रखनू जो रात को तुमको सपने में खाना किला दिया करे कि अधिया कर दियुक्त आपर जाए तुमारे पीता तुमेरे पीट में जी नाश्ता तैयार है कहां रखूं मेरे सर्पे राक तर पे रखेगी तो खाओ की कैसे ऐसे उठाकर तुम क्यों प्रपाटा हो यह नहीं ते नाम भगवान का राज चल रहा है शैतान का क्या कहां न यह नाश्टा है और यह कल्मूई मेरा बादाव का दूर तहां है वह क्या अपने बाप को पिलाने के लिए छुपा कर रखा है नहीं माजी माजी की बच्ची चल्ड जाए दायन कहीं की पहले तो मेरे पहाट जैसे बेटे को खा गई अपनों जोने किस-किस को खाने वाली है जोड़ी बहो जी माजी मैंने तुछे सुखे मेवे मंगवादी के लिए कहा था क्या हुआ वो मैंने अमर को लेने के लिए कहा था अमर से अमर क्या बात है भावी अरे भावी के पुजारी तेरी भावी ने नहीं बुलाया था भावो ने बुलाय था तेरी माने नहीं क्या बात है मा अरे मैंने सुखे मेवे मंगवाने के लिए कहा था क्यों हुआ वह मेवे तुम्हें लाया था लेकिन तुम्हारे गर में एक बिल्ली ये ना वो खा गई देखो न मा यह मैसा मुझे बिल्ली बिल्ली कहता रहता है अगर यह ऐसे चिड़ात रहा तो मैं अपने सबसुरार चली जाओंगी हाँ सच ए भगवान तेरा लाख लाख शुकर है उमा तुमने जिन्दीकी में पहली बार समझदारी की बात किये हैं कब जा रही हो अब जा रही हो बुट मॉर्निंग लो मुबारगो भाई हमारे प्यारे जीजा जी शी ललू राम जी अगर आपकी मर्जी हो तो वो कैसे मेरी प्यारी वहन ने पहली बार ससराल जाने का नाम लिया है हाँ आप आगए क्या बात कर रहा हूं नेक काम में देरी किस बात की प्लीज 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 जला गया ज़रूर कोई लफड़ा होने वाला है उमा तरलिंग उमा मैं तुमे माल कमा पंगला बना लाड़ी खरेत पिर मेरी लाड़ी को ले जानी की बात कर वो तेरे सडे हुए जोपड़े में नहीं रह सकती अरे सडा हो तो क्या हूआ तो क्या हूआ तेरी मेहनत का दोपड़ा है आग यहां से अरे आज मैं अकेला नहीं भागूँगा आपकी बीटी बेटी को ले जाने वाला अरे खुद की शादी में मैंने बरातियों का भगा दिया था बिट्लICA, बिट्छ। बाले, बिट्छ। मैं है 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 अब है अब है रास्ते साथ है पाइल उसको तो छोड़ है तेरी क्या लगती है रहा है बताओं बता है चलो बता ही देते हैं है लढ़ी together हजुईएए है उर्ड़ झाल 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 भी कज़न तहर जर र extras हाँ, दादा ला बता हूँगा, ताला कौन्थे यह लोग? बता ने मुझे घर जाने की जल्दी थी, उस आदमी ने कहा, चलो में तुम्हें लिफ्ट देता हूँ, रास्ते में तीन-चार गुंडे और बैठ गए और इसी तरह मुझे यहां लिया है, कमाल करती है यहां भी, इस तरह से कोई अज्यान आदमी अगर लिफ्ट दे दे तो क्या उसक मुका नहीं खाओगी, चलिए, मैं आपको घर छोड़ देता हूँ, अरे, रुक क्यों गई, अकल की आखों से देखिये, क्या मैं गुंडा लगता हूँ, ऐसा तो नहीं का मैंने, आप नहीं कहरी, मगर आपकी चैरे का उड़ा वर रंग कह रहा है, चलिए, आप यहां रहती हैं, अच्छा मैं चलती हूँ, वहारे उपर वाले वाह, क्या जमाना आगया है, यह दुनिया भी कितनी बे मुराववत है, जिनकी मदद करो, शुक्री आदा करना तो दूर की बात है, घर बुला कर चाय को भी नहीं पूछते, मैं मजबूर हूँ, ऐसे क्या मजबूरी है, मेरी मजबूरी का दूसरा नाम मेरी भावी है, जो मुझे बहुत जल्म करती है, कमाल है, यह कैसी भावी है, भावी तो मा का दुसरा रूप होती है, मेरी भी भावी है, लेकिन वो तो मुझे मा से भी ज्यादा प्यार करती है, आप बहुत कुछ नसीब है, जो आपको ऐसी भावी मिली, अच्छा, तो चलो मेरे साथ, कहां, मेरे घर, मैं तुम्हें अपने भावी की हाथों के बनाई हुई, गर्मा गरम चाय पिलाऊगा, अब अड़ना, अगर मेरी भावी को पता चला, कि मैं तुम्हाले साथ गई हूं, तो मुझे घर से निकाल देगी, तो क्या हुआ, अगर तुम इस घर से निकाली जाओ हम दर्द बनकर उसके दर्द का इलाज करना बैट गए, तुम्हारी हसी कितनी खुबसूरत है, क्यों, कुछ गलत का माना है, वो तो नहीं मालूम मुझे, लेकिन आप डालोग भर अच्छा बोल लेते हैं, अरे बाई, जब सामने क्यामरा हो, तो डालोग मारना ही पड़ता मेरा ख्याल है, अब मैं चलू, सुनो, अब दुबारा मुलाकात का कोई चांस, चांस तो है, मगर कब, कहां, किस वख, पता नहीं, वो, अज, आईए, महारानी जी, आईए, बहुत चल्दी लोटें कॉले से, रात गुज़र जाने देती, कल सुबे तश्रीव ले आती, बा अच्छा, बदमाशों ने घेर लिया था, मैं सच घेरे हूं, भाबी, खामोश, बढ़िया ही सच बोलने वाली, लड़कों नी तुझे घेर लिया था, या लड़कों का घेरा देखकर, तो खोद उसमें घुज़ गई थी, भाबी, अरे, हाथ भर की लॉंडिया, मुझे आ आखे निकालोंगी, एक तो बदमाशी की चाल चलती है, उपर से तेरी मेरी आखे दिखाती है, आने दे आज तेरे भाईया को, अरे, आने दे क्या, मतलब आ गया, मैं आ गया, देखो जी, तुम अपनी चिचोरी हरकता से बाज आ जाओ, नहीं तो अच्छा नहीं होगा, मै अच्छो अपनी लाडली बहन से, ये, ये कॉले से आने का वप्त है, मैं दो घंटे से उसके इंतजार में टेल रही हूँ, रहा, तुम तो टेल टेल कर एकदम आधी हो गई हो, क्या कहा, मेरा मतलब, अच्छा, उसकी ये हिम्मत, हाँ, और जब मैंने पूछा, तू उपर स के विरादरी में नर्फ कटा के उर जाएगी, उसकी ये हिम्मत, ओ, माफ करना, घड़ी-घड़ी हिम्मत नी गहना चाहिए, मैं उसे ठीक करता हूँ, तेखो, तुम एक काम करो, मेरे लिए गर्मा-गर्म चाय बना के लाओ, क्योंकि उससे के इंजन के लिए चाय पेट्रो अरे यार, मैं समझा समझा के तुझे बूढाओ चला हूँ, और तेरी खोपड़ी में बात ही नहीं आती, पगली सुन, भगवान ने इस दुनिया में दो कसम की मिर्चियां बनाई है, एक तो वो जो पेड से लटकती है, और दूसरी वो जो जबान से टपकती है, और तेरी कान से सुनकर उसी कान से निकाल देना, इस कान तक पहुंच नहीं मत देना, समझी, हाँ, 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 तेरी ये हिम्मत, कान खोल कर सुन ले, आशा, अगर तुने तेरी भावी को दी निराशा, तो बदल दूगा तेरे कि भाशा समझ गई आशा पर यहां बोला है और खबादार है कि फिर मैंने भी वह शौट्स मारें कि उनकी तो बिल्डिंगों के खंब हिलाग रख दिए अगर तुझे तुझे कहीं चोड़ता नहीं लगी लगी दिल पर लागी करजवा कटार अब भाबी जब भाईया भी इ मुझे भी वहीं पर हालका हालका मिठा मिठा खटा खटा अब टिपरमेंट जैसा दर्द हो रहा है शर्म नहीं आती मेरे सामने तो ऐसी बाते करता है अब भाबी देखो तुम मेरी मधर फ्रेंड हो यानि के मा जैसी दोस्त मैं तुमसे नहीं कहूंगा तौर किससे कहूंग वह इससे में चुपके से उसका फोटो भी चुरा के लिए कि दिखाओ हूं हुआ है कैसे माजी को दिखा दो ना अब आवा ना मरना है क्या वालकर मैं कहता हूं जब तक यह मामला जमना जाए तुम भाईया से भी कुछ मत कहना मत कहना हां जब तक मैं लड़की देखकर हान जब तक तो मामला आगे नहीं बढ़ाना लेकिन भावी अब क्या है मुझको तो लगता है कि मामला आगे बढ़ चुका है एक मुलक अपनी हाँ कंप्यूटर का जमाना है ना भावी वह जमाना गया जब लोग दिल पर हाथ रखके बरसों इंतजार किया करते थे वह घासले बस अच्छा तू भावी अमर को प्यार करने का सबक सिखा रही है हेलो हेलो डार्लिंग हराम खोर डार्लिंग होगी तेरी मा तेरी भेन तेरा पुरा खांदन यह तो ऐसा लग रहा था जैसे किसी सड़ी हुई खून चाटने वाली चुड़ेल ने फोन उठा लिया था प्रूली प्रूला था खांदन चाटने के बढ़ेला रही हुई है तुमारा नाम नुरू निशा महरू निशा कमरू निशा दुखतरे रज्जाकली मौममद लिए चुना यह लगने वाला बस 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 या का मैं आच्छी तुम्हें जी दरअशल क्या है आंटी हमोश मैं आंटी नहीं मैं उसकी भावी बोल रही हूं पाफ कीजेगा वैसे आवास से तो आप माशाला उनकी छोटी बहर लग रही है दरसल बात क्या है अपा कल के तीन मज़े की शोकी मैंने दो टिक्टे ली है अगर आपकी इजाजत हो तो मैं आशा को अपने साथ ले निवाला टॉकिस हाँ अभी अभी नई तो बनी है ये टॉकिस मागर ये फिर्म कबाब में अड़ी लगे का अभी पांच मिनट पेले कल जरूर देजिएगा खुदा अफिस पांच छी यो अब आपकी जी आप राम बाबू है ना चीया है मगर आप मैं जोक्टर शर्मा की बेटी दीपा हूं मैं आपको पैचाननी जी कोई बात नहीं लोग बरसों में अपने आपको भूल जाते हैं मैं तो फिर भी गेर हूं शर्मा की जीगा दीपा जी कि आपकी पिता जी ने आपकी तस्वीर मा को भीजी थी लेकिन में शादी के लिए हाँ ना कर सका वह इसलिए कि मैं किसी और से प्रेम करता था इसमें माफी मांगने की क्या बात है शादी ब्या तो मुकदर से होते हैं जोड़े तो उपर ही बन जाते हैं तर्फ फेरे इस मेरा तो जीवन खुश्यों से भर दिया उसने तो दिन दूर रहूं तो रहा नहीं जाता है उड़कर पहुंग जाने को मन करता है अच्छा मैंने सुनता कि आपकी सगाई किसी पाइलेट से हुए जी मगर शादी से पहले ही ले इनकराज में उनकी टेथ होगी वह आम सुर्व अच्छा है यह सद्मा पिताजी भी सेह ना सके वह भी गुजर गया और शादी से मेरा भी दिल लुट किया घर बसाने का या किसी की पत्नी बने का इरादा ही छोड़ दिया अब आप क्या कर रही हैं टोक्री कर रहे हूं लोगों की सेवा करके सुक्भल दोड़ती χू प्रक्रादस करने का या रादा है बस वही क्थि रहूंगी अच्छा बम में चलो अच्छा है हमारे शहर में महमान वंकर आ रही हो कुछ बॉफी मांगने का कुछ सेवा करने का मौका मिलेगा मैं अपना कार देता आपको यह मेरा घर का इड्रेस थैंक यू है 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 मुझे बात लगाद करो उप्दा छोड़ो मांदी जो बदा करो वक्त में आओ अच्छा बाबाब मां कर दो आने में क्यों देवी हो गई सोचते सोचते में तो सोगे तेरे इन आप में तो हो गई अच्छा बाबो में क्या देखा मैं तुम्हे माहों में भरती ती तुम मुझे माबो में कि करती है में आपे तुम्हे टुम्हे तुम्हे सव्दी तुम्हे स्क्राओव तुम्हे तुम्हे हुआ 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 हुआ! कि आना है, क्या वह किसी को आना है, बोलेगी है या लेका, दिल तुम्हारा क्यों धरका, वो एक तोद हमारी है, चानी उनायको आरी है, घर उते क्या मिलोगे तुम, मिले तुम, क्या कर लोगे तुम, एक को जो देखोगे तुम, तो जार जार को देखेंगे हम सुरी बाबा, I'm very sorry, और गलती से अब न मिलेंगे, थाते हैं तेरी अलसम हाई डाली, तुम के से हो, यह मैं डाली, मैं अच्छा हूँ हाई बाली, मैं अच्छा हूँ हाई बाली, मैं अच्छा हूँ अप अपना पाघर मीना, ना मुम्किन हो जाएगा, ना च्छान इस जोरा हसी, मुझे थने आएगा तुम्हे वो पसंद है, बहादी मुझे, ओ हो, दुख्य मैं मुझे क्यूं रख्था फिर, चचच कर मुझे जराया क्यूं और किसी का होना था तू, मुझे यार बढ़ाया क्यूं मुझे जराया क्यूं है मेरी हेलो डार्ली कोलो डार्ली हेलो डार्ली येस माँ डार्ली अगो तुम्हे लेगे, खागों में खुख्यूए रे चचच जी आ गए चचच जी आ गए का है पताजी तुम कैसे बढ़ा ये क्या ये तुम्हे अपने बढ़ापे के लाएं पताजी तेरे बढ़ापे के लिए ये तुम्हे बढ़ापा भी बहुत दूर है नाइ नाइ मेरा बढ़ापा तो मेरे सामने घड़ा है कहते हैं कि बेटा बुड़े बाप की जवानी होता है तो बाप बेटे बढ़ापा हुआ यानि के मैं ये आप के लिए लाएं पताजी बोड़ी खुब्सूरा चड़ी है ये तो विल्कुल मेरी तरह बुड़ी हो गई है रादाजी क्यासे जी चड़ी दादी को मारने के लिए लाए है क्या सुने कि तो क्यामत करतेगी वो तो हर रोज होती इसमें नहीं बात क्या है वैसे मा है कहा है अरे बेटे मैं यहां हूँ मा आजरी देने जा रहा हूँ जुग जुग जी हो बेटा कैसे आप अच्छी हूँ मा ये तुम्हारे लिए सार्या और इसमें तुम्हारी वो पर्फ्यूम्स बगर बगर जो मंगाई थी ना सब ले आ रहा हूँ कितना ख्याल लगता है मेरा एक यह है एक गिलास पानी तक नहीं पिलाता जूट के बलती है मा कल दो गिलास पानी नहीं पिलाय था क्या इसलिए तेरा ख्याल रखना मेरा फर्ज है यह तो विचारा जोटा है पढ़ रहा है तो खुम करना तुझे क्या चाहिए राम अच्छा हूआ तो आ गया तेरे जाने के दो दिन बार मेरा दो किलो वज़िक तम हो गया आज रहा है क्या क्यों जूए नहीं रहीं ये नई मोटरसाइगल लाया हूं होंड़ा हां मुझे जकटा रहा है क्या लौटता को लीया मेरे लिए क्या लाए तुमारे ली तुम हम भूल कर डूल से वह लाए यह यह प्रूम यों ऑख यह लाए बाइस коे बेसकोप यह यह उन्दर के चीज़े न इसे में के से सिनमा यह चैना है लेना घुश्ज है मैं शीता तो बैसकोप बाके बास दूब लाने की क्या जरूर थी इसे अच्छी बास को तो घर में चल रही है तुम रोज गूते जाना और कफर में रोज नहीं नहीं फिल्में देखते रहना कि अब आगे यार तुम बीवी हो या से आइडी ऑफिसर हो बिना देखे पहचानगे बीवी तो पती को सूंकर पहचा लेती है और आपके बगर कौन छू सकता है या तुम बहुत दार्मिक बाते करती हो वैसे आज मेरा मूल बहुत रोमेंटिक है आखे बंद करो ना क्यों आ आखे बंद करो ना क्यों आखे अरे बहुत खूब सुरुत है लेकिन इतने किम्तिहार को ख्याल रखा जा रहा है सबका किसी को हार किसी को मोटर साइकल किसी को छड़ी और एक हम है कि हमें कोई पूछने वाला ही नहीं हां भाई पराई जो हो गई हूँ अरे जिए अरे टुझे क्या चाहिए मुंझे यह हर चाहिए लेव ये क्या करें तुम मैं तुम आले दूसा हर लें आऊंगा तु मेरे सब्सक्राइं चल ऐसे दस दस हार पाटूँ दुगा एरे तुम वो जी मेरे मूह मत लगो अच्छा नहीं होगा यह कौन सी नहीं बात कुछ करो कि तेरे साथ रहे के कभी अच्छा होगा जो अब तेरे मुझ लख्के होगा अब चुप भी करो देखा यह ऐसा है मैं जरए इसका screw आप नी बहनोई ने बताया कि आप यहां है खैरियत तो है अचानक अभी तो आपके साथ में सफर करके आ रहा हूँ जी हां सफर तो करके आ रहे हैं लेकिन आपने मुझे कुछ ज्यादा सफर करा दिया मतलब यह कि आप मेरा सूट किसले आए और अपना छोड़ आए और अपना चोड़ आए यह शायद आपकी पत्नी है नमस्ते नमस्ते मेरे नाम डॉक्टर दीपा है मेरे नाम सीता है बहुत सही नम है एक तो राम जी की पत्नी के हिसाब से दूसरी नजर न लगे आप बहुत स्थरत है और तीसरी जिस्तरह आपने राम सी को अपने प्यार की जंजीरों जकट रखा है उसके हिसाब से रास्ते भर आपकी तारीफों की माला जब रहे थे बैठी कहिए क्या पीएंगे आप कुछ ऐसा पिला दीजिए कि मरी सिर्फ मेरी ही तारीफ करने लगे जिस तरह ये आपकी तारीफ कर रहे थे अरे वाहर से आया है 14 साल के बन्वार से तो नहीं आया जेया जिकलती आरभ बहु यह इती जोर-जोर से कौन चला रही है कि मेरी मा है कि यह दिन में हजार बाद चिला न लें उनका खाना अजबनी होता है कि तो अज़ार रात को निन नहीं आती है अच्छा मैं चलती हूं और वो चाह ला रही है सीता वो जी नहीं फिर कभी अच्छा चाह चाह मैं कुछ चोटाए अच्छा मेरा सूटकेस तो इनायत कर दीजिये अच्छा यह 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 आपका है प्लीज प्लीज सुनो एक पप्पी दोना तुझे पता है आज दिन कौन सा है आज बुद्वार है अरे बुद्वार की चाची आज तेरा जनमवार है मेरा मतलब है जनम दिन है अच्छा हाँ एपी पर्स देटू यू यह सब क्या है बहिया जरहाट ना हम साल किरा के मुकदस दिन पर मा बदूलत अपनी चोटी बहन को तोफो में तोलना चाहते हैं यह पैकेट बड़ी नदाकत और नफासत के साथ खुला जाए जो हुकमा लिजा हम जल्दी करो हम इस अच्छा है बहुत अच्छी है महिया आप मेरा कितना ख्याल रखते हैं तक्दीम ने एक ही तो बहन दी है उसका ख्याल न रखू अरे मेरा बस चलता ना तो अपना दिल निकाल कर तुझे तौफ़े में दे देता लेकिन मुसीबत यह है कि दिल मेरे पास एक ही है और अगर वो तुझे दे दिया तो अपनी जिन्दगी की गाड़ी बंद हो जाएगी है ना और फिर हमारी बहन का खयाल कौन रखेगा यह जैक्त आज की दिन रोणा दोना बुरी बात बुरी बात अरे आज की दिन हसोगी तो साल भार हस्ती रहोगी हसो फिर कंजूसी हतो ना हाहा जल्दी से दर्वादर क्छो ज़ता है हिस लाड़ी तू अंदर जामें समादों जी कि आया भागवान आया कहा है वो कहा है वो तुम्हारी लड़ली बहन अरे यार क्या तुमने करे लेके पेट से जनम लिया था आते ही हमला शुरू कर दिया क्या नहीं मेरा मतलब है जरा घर के अंदर आ जाओ दो चार सांसे ले लो फिर बात करो तुम्हें असलियत का पता चल जाएगा तो तुम्हारे साज बंद हो जाएगी अब क्या हुआ क्या हुआ यह पूछो क्या नहीं हुआ अच्छा क्या नहीं हुआ मैंने अपनी आखों से देखा है वो एक गुंडे के साथ मूर्टर साइटल को चिबक के बैठी थी अच्छा उसकी यह हिम्मत तुम हिम्मत हिम्मत कहते रह जाओके और वो किसी लुच्चे लफंगी के साथ एक दिन पर हो जाएगी और विरादरी में हमारी नाक कट ठालन किया है तुमने फिर मुझ्म तुमने फिर मजाग किया मजाग कैसा मजाक मैं तो घुष्य से लाल हो रहा हूं वह उसकी यह हिम्मत ठीड़ आ practically आज क्यों नहीं आज उसका जनम दिन है उसका जनम दिन है लेकिन हमारी ऍजद्द्य का मरन दिन है मैं कहते हूं अब जाकर उसके खबर लो माया तुमने तो हमेशा मुझे समझदारी की बाते सुनाई है और आज तुम ही नासम जी की बाते कर रही हो सब्सक्राइक बाए हैं तो मैंने इन्सानियत का सबक सीका है तुम ही ने तो कहा था कि जब किसी खुशी का दिन हो या जनम दिन हो तो उसकी सारी गल्टियां माफ ना चाहिए कि याद नहीं हर बड़ा बड़ी बाते करके उसे भूल जाता है फिर तुम्हें लेकिन मैं भूल रहा हूं और याद आया याद आया याद आया मेरे लग से जिगर ये तुम्हारे लिए तौफा क्या नजाकत है वा वा यानि प्यार से दिया हुआ तौफा इतनी नजाकत से कुबूल कर रही है मेरी रानी माया अगर तुम्हारे जैसे नर्म मिजाज और ठंडे दिल की औरत मेरी जिन्दगी में ना आती तो मेरा क्या होता पसंद आई आइस्ता यह कुट्टे कान नहीं मेरा गाल है गाल थेंक्यू कि दूनों बचा बच चॉकलेट खा रहे हैं इसमें कोई जरूर कहरी चाल है मा मा अच्छा तो यह बात है अरे मैं तो उनका खून पी जाओं चलो उन पिल्लों को चल कर पूछें कि मेरी इजादेत के बगएर उनको चोकलेट किस ने दी चल माल चल चल ऐसी धुलाई करके उनको याद रहे वो देख मा छुपके बैठे हैं के तन कान तो कि दर आओ की तादी मा के बच्चे यह चोकलेट किसे दी और अगर तुम दोने ने बादार से खरी दी है तो पैसे किसे दी है पता आपके बोता पोती है कोई जानू तो नहीं है इन हराम खोराने मरे कलेजे को छनी की अब से पूछ रहें यह चोकलेट कहां से आई है जवाबी नहीं दे रहें और जब तक ये जवाब नहीं देते मेरे हाथ रुकने वाले नहीं इतना दुलम मत कीजिए क्या किया है मेरे इन मासूम बच्चों ने जो आप इतने बुरी तरह पीट रही है कबसे इन दोनों से पूछ रही हूं कि चौकलेट के लिए पैसे किसने दिये कहां से आए पता दे क्यों नहीं चौकलेट खाने क्या पाप है इस घर में तो बिना मुझसे पूछे पानी पिना भी पाप दे ये तो आपका जल्म है मांजी मुझसे क्या पूछते हो अपने रिष्टेदारों से पूछ अपनी पत्नी से सिता यह क्या हो रहा था कुछ नहीं आप ऊपर चलिए मैं खाना लगाती हूं उमा तुम बताओ क्या हुआ हूआ मुझे कुछ नहीं मालूम मुझे बीच में मत घंसी तो आखिर यह क्या हो रहा है कोई तुम मुझे बताओ कि क्या बात है कुछ नहीं है आप उपर जाईए ना कि मामला क्या है कि इन बच्चों को चोक्लेट खाने कि लिए पैसे मयाई दिये थे तो ने रह थे permits एमप इतनी पैसे आयका से और तुमें इसने पैसे दिये उसके पास इतने पैसे आयका से चोटी सी बात का पतंगड बना कर तुम एक फसाद कर देती एक चुप हजार फसाद मिटा देती है इसलिए हम सब चुप थे मगर फिर भी तुम मानी नहीं और हंगा मा खड़ा करी दिया मासूम बच्चों पर आथ उठाया गंगा भावी पर आथ उठाया बहुत ही शरम और अफसोस की बात है मा यह घर है यह जब भी धका मांदा आता हूं तो कोई जगडा फसाद ताने तिशने की सवार कुछ नहीं स सीथा मुझे मुझे माफ करतो किसमत के माफी मैंने मैं आज पहली बार तुम पर हाथ उठाया तो क्या हुआ कि कसम से सीथा मैं अब परिशान हो गया कई बार सोचता हूं हम इस घर से अलग हो जाए नहीं कभी भूल कर भी इसा खैल दिल में मत लाईएगा यह पाप है आप इस घर के बड़े हैं सब आपके साहरे चल रहा है हम चलेगे तो तो इस घर का क्या होगा आकिर कब तक ऐसा चलेगा सीथा मैं आपके सामने हाथ चोड़कर भी निति करती हूं हैसा मत कीजिए मैं बहुत खुश नसीब हो कि मुझे तुम्हारी जैसी पत्ती मिली मुझे लिए कितने सावस, कितने सावस बीदे तुम हो वही या और कोई तुम लगने लगेने कितने धड़न, कितने ओवन, कितने ओवन कितने सावस, कितने सावस, कितने सावस बीदे कर दूरा ऑज करना झू़ारा। करदा झचाना Dai कर। नप जयो प्रॉब में तेरी तरह पुजारों प्रॉब में जब ही आजी तेरी खुरर निहारू खड़कन खेदी दिल में मेरी ही प्रम गुजारू खोलू में जब ही आखे मेरी फुरह रिखारू मेरी कर मेरा जाब सजड़ मेरी हर साथ चले कितने मौसम, कितने सावन, कितने सावन पे गए तेरे बचन के मुबाबिल क्या पूल और क्या सिचारे कुछ भी नहीं देरे आगे दुनिया के सारे नजारे तेरे बचन के मुबाबिल क्या पूल और क्या सिचारे कुछ भी नहीं देरे आगे दुनिया के सारे नजारे जनन की हसती ही तेरा जोचात मिले कितने मौसम, कितने सावन, कितने सावन पे गए कितने सावने यहीं मौसम, कितने साव обяз कितने सावने बिए रनर ए दिए हैक मौसम कि यह रिजा के बचिक गई और क्यूंत तो क्यों उस दो किया मांत तूम्हें बता कर भी नहीं गएकिड़ कि तका मतलब यह है कि मुझे गिराना चाहती। जाना gaatी हम अधर कार्याय कर धकर बना के स्वचल इस तुरिANS कि भी तो यूड़े तो वो अपनी पती के सब्सक्राइब той तुम दोने के नाल में क्युว और इस उमर में नहीं जाएगी तो कामारी उमर खुप में अगर बीच में तो तुम यहाँ पिनकालत मत करो घर से ऊप दो चुप रही रही है षर हां पर profits you क्या अवरत है तो बहुत बहुत है क्योंकि मेरे भावी को सब कुछ पता चल गया है और वो मेरी शादी कहीं न तहीं करने पर बुरी तरह से तुली हुई है अरे नहीं आशा ऐसा मत करना वरना अमर तो मर जाएगा कैसी बाते करते हो मैं वहां बात तक नहीं कर सकती अगर शादी के लिए इंकार करूंगी तो सुली पर नहीं तांग दी जाओंगी Seriously , तुम्हें काम लों को बोल कर सबस्क्राया है क्षेली में दूर्ब से परफ़े दोटा यह बह्तां यह युद्य पाना得 टता कड़ी ऑत लिकसित्प्र between इसब अब हर नहीं कि सबड़ाम सकता है अच्छा यह तो गवड हो गए तुम़ारे क्या होगा मेरा कबाड़वा खाइदा कुछ करो । मैं क्या करूँ जाकर माजी से बात करो माजी से बात करूँ ना वाबा ना भाबी तुम्हें कुछ न कुछ करना होगा मसे यगा आशा से मिल दो तुम्हें मेरी कसम अगर तुम्हें मेरा साथ नहीं दिया तो हमारे प्यार की कहानी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी अगर तुम वाकई मुझे चाहती हो मेरी जिंदगी और मेरी प्यार का तुम्हें भी खयाल है तो तुम वहां जरूर होगी मैं वहां आकर क्या करूंगी वो समय तुम्हें वहीं बताऊंगा वरना इस घर के तो धर्वाजे खिलकी परदे सब के कान है यहां तक के हवाओं के भी कान है वहीं पर एकान में बैठके बात करेंगे तुमाना प्लीज यहंत अंवर क्या कह रहाता है पागल है उठ बगता रहता है मैरे खाल से उसको मर वो गई है शादि कर देनी चाहिए हृँ वार करेंगे ते तू बैठ आज बहुत डार्लिंग वाले फोन आ रहे हैं तई तेरा चक्कर तो नहीं नहीं तो बाबी हम है अलो अरे वाप्रे नमस्कार हम विप्ता पर साथ यादो देवारिया पूर हलो क्या काम है तुम्हें हम चैनल तैलिफून ट्रर्न मतलब है कि हमें याप असी न्यूम मिली है या प्याट ऐसी किले है व्हें रसी करने के लिए ज़रों अपना पुराना बिल दिखाईए ए मैर को खाल आपहर थक्षाण हां और यह वाल थे बात occurred बीठ्वा काही जा साथ कि अच्छा कि अमर हुँ अमर काम इसे बात हो गई चिट्थी में पढ़ लेना ताइम और पताली का यह है कि अबड़ पुक्रिया नए तकलीफ देती है कोई टेलिफॉन वाली फुल्प खराब नहीं है टेंसन देती तकलीफ देती है टेम खाफ करती है मलो है यह राव बिल अपना प्रेपास रखिए हमने अपना काम कर लिया अ कर लिया वह कैसे हां उकाबात थी मैडम कि आपके टे है प्रूस्य करता है लो फाबिमार बोल रहा हूं हां अमर बॉलो वह बहुत देर हो गई है मैं घर नहीं आसकता तुम नेशनल पर जाओ ना नहीं बाबा मैं नहीं आ सकती मैं कुछ नहीं जानता डेखो मेरी करकी सुनो कोई मजबूरी नहीं कसम खाकर शेया अगर तुम नहीं आई तो मैं अपनी जान दे दूँगा और मेरा खुन मेरे प्यार का खुन तुम्हारे सर लगेगा अच्छा बाबा अच्छा मैं आ जाओंगी वही तो मैं कह रहा हूं छुप केसे चलिया आना और सुनो घर में किसी को शक्त ना होने पाए तुम फोन रख दो अरे आप आज आप इतनी जल्दी क्यों मेरा वक्त से पहले आना तुम्हे अच्छा ही लगा नहीं नहीं कैसी बाते करती हैं आप आए और मुझे अच्छा ना लगे मगर कभी वक्त से पहले आते थे तो फोन कर दिया करते थे हां मगर कभी-कभी फोन की बगएर भी आजाना चाहिए महुल का पता चल जाता है कैसे महुल कर छोड़ो महुल को अब चुकि मैं जल्दी आए गया हूं तो सुना शेयर में यह बहुत अच्छी पेच्छ लगी चलो से देखने जलते हैं नहीं आज मेरी कभी ठीक नहीं है ठीक है मैं अकेला ही चले जाता हूं अच्छा इसी बंचन के नहराते हुए कहा जा रही है महारानी महारानी यही है ना तेरी लाइबरी आ जवाब दे क्यों काफ सुं गया या दम उखड़ गया आज पता चला के कॉलेज और लाइबरेरी के नाम पर तु क्या गुल खिला रही है बे शरम बे हया चुड़ेल चाल चल अंदर चल जा अपने दमरे में मैं नहीं जाओंगी तो अंदर जाती है कि नहीं नहीं चाल जाओंगी तो अपनी प्यार की गाड़ी को आगे बढ़ा रहा हूँ और अगर तुम भी ऐसे दिल तोड़ने वाली बाते करोगी तो मेरी तो घटियाए कड़ी हो जाएगी ना अरे पागल अकल है क्या तुछी तेरे भाईया घर आए थी और मुझे सिर्मा ले जाने के जित कर रहे थी उन्हें टाल कर आए हूँ भावी भाईया का ख्याल तो रोजी रखती हो कभी-कभी अपने बेटे का भी ख्याल रखा करो नहीं ख्याल है इसलिए तो मैं उनसे बिना बोले चलियाए हूँ अरे मेरी भावी कितनी स्वीट हो तुम अभी पांच बज गए वह बेचार जरूर घर में फस गई होगी इसलिए नहीं आप आई लेकिन भावी भावी उसे कुछ भी करके आना चाहिए था अब देखो ना मैंने तुमें बुला लिया और वह गायब चलो ना चलो अब अभी तक यहीं बैठें तो फिर आपका क्या रादा है तहीं जाकर लटक जाओं कैसी बाते करते हैं मेरा मतलब है मैंने सोचा तो आप शायद फिल्म देखने गए होंगी फिल्म देखने नहीं किसी फिल्म की शूटिंग देखने गया था शूटिंग किस फिल्म की है कुछ अपनी लोग उनकी शूटिंग देखने अच्छा मालू मैंने वहां क्या देखा क्या देखा रवांटिक सीन चल रहा था हिरोईन हिरो में वैसे अगर उस हिरोन को देखो तो घर में बिल्कुल सीधी साधी सीता जैसी शरीफ मगर मां अपने हीरों के साथ ऐसे गुलचर्रे उड़ा रही थी खमाल है वैसे तुम कहा थी मैं मैं किचन में थी अच्छा अच्छा किचन में थी एक बात बता सीता क्या तो मुझसे प्यार करती हो क्यों आपको मेरे प्यार पर शक है नहीं सुना है समंदर की गहराई को ना अपना असान है मगर और दिल की गहराई को नापना गोर्ण जिसने बी कहा गलत कहो ओरत के दिल की गहराई को ना अपना इसके लिए आंख़ह और वो john सिर्फ प्यार करने वालों के पास ही होती है खेर मैं आपके लिए चाहे लेकर रहती हूं आशा यह सब क्या है किसकी चिठी है यह एक बहन तेरे लिए मैं अपनी जान दे सकता हूं लेकिन अगर किसी ने मैं नेरी बेहन को गुमराह करने की कोशिश की तो उसकी चान लेलूगा मैं क्या है यह सब नहीं बेहन मैं जानता हूं तू कोई गलत कदब नहीं उठाएगी अच्छा तू ही बता कौन है वो जिसे तू चाहती है बता अरे बोलना मेरे साथ कॉलेज में पढ़ता है कालेज में पढ़ता है माप आप कौन है कांड़ान कैसा है यह तो मैं नहीं जानती लेकिन उनके पिताजी के नाम ठेटधंण राज है क्या कि एफ धंड़ाज का लड़का और मेरी मेरी बहन की पसंद जितती रहा बहुत हो तो बहुत होते हैं तुर बुडी लगए अरे बहना तुने तो ऐसा जीओन साधी चुना है जो डिस जनम कर भी तेरे लिए नहीं सकता था जो आगई आफत की गपलिय कि dieмотр कर सकती है समझी अरे मैं तेरी तबियत साफ कर दूगा लेकिन तुझे माफ ली करूंगा तुने मेरी नाग कटवा दी अपनी भावी का मूँ हमेशा के लिए काला करवा दिया अब अपना काला भयानक मूँ लेकर बाहर के से जाएगी अबरदर जो आज के बाद इस कमरे के बाहर करम रखा दो तेरी टांगे कटवा के खड़िया में फिट करवा दूगा मैं हाँ अरे अपने आपको समझती क्या है खिला के रख दिया मैंने उसे उसकी यह मत विम्मत गई भाड में अब इसका फ़रल खिकानद कर देना चाहिए मैं आज ही जाकर किसी लड़के से उसकी बाद फाइनल कर देता हूं तूम फाइनल वाइनल कुछ मत करो तूम सिफ़े काम करो जमना दास जमके को लियाओ जमना दास जमके हाँ मा मा वो दोनों खुसुर खुसुर कर रही है जरूर तेरे खिलाफ कोई चाल चल रही होंगी अच्छा हाँ चल कर देश से जो भी काम होगा अब सब मैं कर लूगी तुम बस भगवान का ध्यान किया करो और अच्छी अच्छी किताबें पढ़ा करें क्या खुसर फुसर चल रही है क्या मेरे खिलाफ जहर उगला जा रहा है नहीं मा जी मैं तो सीटा को थोड़ी नसीहत दे रही थी मा को नसीहत करना नहीं आता क्या मैं कोई गलत बात नहीं कर रही थी सीटा के पैर भारी है चो ती बाबी ने ये बाद पहले तुम्हें नहीं बताई संञे कि इस ने नि इस पत थोड़ी ऐ तुम्होे Star है कि अरे तुम्हेरा गळा है कि मिल का भूंगा है या कि ठखताही निहीं कि इंद iki मतलब यह बुला दादा बनने वाला है देखा यह मेरी प्रापना का असर पड़े आए प्रापना वले मंदिर में जा ठीक है रहे नाम भगवान का बस आके मत बोलना है पिता जी मैं क्यों बोलूं सारी दुनिया बोलती है राच चल रहा है शेतान का अरे अमोर बादा से जाकट 10 किलो बादाव और 10 किलो सुखे में वेलिया किस खुशी में अरे टेरे लाडली भावी बाब बनने वाले है अरे अरे मुबार्यको मुबार्यको भावी अ कंधान डुंसरा mouvement ना रो LISA पकड़ो ना अरे पकड़ो ना इत अर पकड़ों ना मले और बिल्कुल मेरे तरह होगा हाँ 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 लड़का नंबर पांच पूट दस ही जुचाई और देखने में अच्छा रंगोरा और सुखी परिवार और घर में माबाप भाई बहन सबके सुभाव एकदम नरम बोलू श्रिसत्त नाराणिदेव की जै नहीं च अच्छे उचा कद रंगोरा देखने में बाका सजीला सुखी परिवार लेकिन ये घर आपको नहीं चले गाया क्यों नहीं चलेगा क्या लड़का तो शराफत का पूल है लेकिन उसकी मान नफरत का काटा है वो बोलती कमें काती ज्यादा है उसकी मुह से शहद नहीं हमेश अच्छा है ना चलेगा रहे क्या खुलिम करती है आप भी नहीं आप जान बूछ कर अपनी ननन को क्यो मौत के मुह में धेके ल रही है आप ऐसा नहीं कर सकती है क्यों नहीं कर सकती मैं ऐसाही करूगी मैं अपनी को गर में दूलन बना कर भिजूंगी लेकिन मैं यह पाप नहीं कर सकता आपको पापसे कैले न कर आपको पैसे से प्यार है किया पंसे Key बोलो शी सत्तनारान देव की जाए अरे भाई हो गया या अभी तक लड़के का चुना भी चल रहा है हाँ जी हो गया पूछो ना जाना दजी से क्या लड़का और क्या खांदान चुनाए मैंने अपनी ननन के लिए अच्छा आभी तो कहिए ना जी गंशामलाल जी शामलाल फर यूशा जिए आप लोग बैठिये मैं अभी चाय लेकर आती हो हाँ सुनो जड़ा गर्मा गर्णम मेरी तरह हाँ तैंक्यू आमला जमा दिया ना जमना डास जमकेजी है अरे ऐसी बुराय की धंद्राज खांदान की आपकी पत्नी की मारे खुशी के बाचे खिल गई मतलब मैंने जो कुछ कहा था ठीक उसी अंदाज से कहा ना बिल्कुल उसी तरह से तभी तो आपकी पत्नी ने लपके पकड़ लिया उस खांदान को अरे वा भाई वा इसका मतलब मेरा काम हो गया ए भगवाद तेरा लाख लाख शुक्र है और आपका भी बोलोशी सत्याइड देव की जये अधार ये अधार ये आईए बैठिये ये लो आराम से बैठिये आपकी चाइब पियेंगे ये काफी पियेंगे लस्ती कुछ भी नहीं घर में कोई बुजर्ग नहीं है क्या क्यों हम नहीं है क्या आप लोग तो है लेकिन आप लोग तो बच्चे हैं अभी या बात कर रहे हैं आप जानते नहीं चाहिल इस फादर ऑफ दे नेशन यूजिए आई वांट टॉक तो समबडी ओल्डर विथ यू परमिशन ओके वी ग्रेंट यू परमिशन थैंक यू लो अमार चैटा आगए जी आप दरसल मैं तुम ही को देखने आया हूं मुझे खैरियत हो है खैरियत की बात तो मैं तुम्हारे पिताजी के साथ ही करूंगा समाज गया यह जरूर किसी लड़की का बाप या बड़ा भाई है जो मेरे लिए शादी का रिष्टा लेके आया है इसे बगा दे अमर बेटा वरना तेरी महबत का टायर पंचर हो जाएगा अच्छा पिताजी से मिलने आएं आप पिताजी तो साब मंदिर गया है चार पाट घंटे में लौटेंगे कोई बात नहीं कोई बात नहीं मैं तो दो चार दिन तक इंतजार कर सकता हूं कोई बात नहीं स्टिएट पिएंगे या जी नहीं मैं सिग्रेट नहीं पीता आजी साब पीता तो मैं भी नहीं था मगर क्या करूं इस कंबक चरस और गांजे से पीचा छोड़ाने के लिए मुझे सिग्रेट का सारा लेना ही पड़ा आए मिन पॉर माइब एटर मेंटा आए युमीन आप चरस और गांजा भी पीते थे पीता था अरे साब लोग मुझे गांजे की चिमनी कहते थे चिमनी सारा शहर मेरे छोड़े में धुए से मधोश रहता था अला चिपकू और चरस भी मैंने शराब से पीचा शुड़ाने के लिए शुरू की दिया आइब अगें फॉर माइब यहांने आप शराब भी पीते थे पीता था अरे कोई ऐसा वजा पीता था अजी लोग बोतलो में पीते हैं मैं बालतीया भर भर के पीता था लेकिन सहाब शराब भी मैने कोठे और मुझे नों से पीचा छुड़ाने के लिए शुरू की थी आइन फॉर यह यॉर यॉर बै शुरू केसर बर बर के नोड ले जाते थे और जब पैसे खताम हो जाते थे लौट आते थे तो इतने सारे पैसे तूम लाटे कहांसे थे चोरी करता था ना तो आप चोरी भी करते थे लेकिन अब तो भी नहीं कर सकता अचा अब आप शरीफ हो गया इसलिए हरे आई सी की तैटी शरावत किया है हम लोगों का दिवाला निकल गया ना तंदा किया उसमें घाटा आदा इंकम डेक्स ले गया क्या बताऊं साप पानी पीने के लिए ग्लास भी नहीं बचाए घर में कमाले लेकिन यह सब सारा यह जो फरनीचर वगरा है वो यह क्या यह सब भीक मांगा हुआ हो बागे सब गि आप अपनी लड़की देना पसंद करेंगे आपनी कमरे बैटाव गीधा पड़ रहा हूं अब पर्माई ए कैसे आना हुग प्रमाई यह जी मैं अपनी छोटी बहन की शादी के सिलसले में आपसे कुछ बाते करने आया था अरे तो फिर नहीं नाम भगवान का तो खड़ा- जा तेरी मा को बोला गला मर गया जाका रहे नाम भगवान का ने ने इसने कुछ और कहा था न लाखों का नुकसार पर मेरे पास लाखों है कहां मैं हूं न मा मैं तो तेरा बेरर चेक हूं है न अब जो भी लड़की तो मेरे लिए पसंद करेंगी उसे कुछ तो लेगी तुम्हारी बहु बनाना चरथा मेरे जा मुझ्ये के रून कैसे कर सकता ैरे तो मार मार के कि देलु प्राइट को अध्यूरत कर लो श्यामलाल के हैं बाहत बागुने आरे बहु अरह यह क्या कदी है गर के मालकिन होते हुए पानी का घड़ा ले जा रही है जो आ बेटी चा तो मैं यह रिष्टा पक्का समझू हाँ पक्का चैय तो बाची का इसका मतलब है शुब शुबन है जब हमारी सगाई होई थे न तो आईसे ही कोई बाची का था अच्छा काश मैंने वचिंग सुनी न होती है क्या कहा नहीं मिरा मतलब है जब ही अपना परिवार इतना सुखी है अंसा खेलता है और तुम इतनी नरम मिजज हो है न शामलाल जी आप तो बहुत ही भागेशाली है बहुत शामलाल जी मेरा बड़ा बेटा राम है जी नमस्ते नमस्ते राम इनकी बेहन के साथ अमर की शादी पक्की कर दी है अमर की जी अब मैं एजाज़त चाहूंगा शादी का शुब मुरत निकाल के आपको फॉरण इत्तला कर दूगा मैं ऐसे किसे जा सकते हैं आप खाना खा कर जाएए ना तकल्फ की क्या बात है नहीं पहले दिन तो तक आपकर जहेज बहुत जैदा मां रहें है तो क्या हुआ जतना मांग रहे उतना दे दो लेकिन विल्फका साल दो देखो जी मैं फिर कहती हूं आशा की साधी होगी तो उससी लड़के से होगी माई ने तुम से चैसे करने की दोभ को सब्गो कर्वा कर रहूंगी कर आपक्य अरे हिला तो सही कुछ बोला तो सही तुम क्या बूलोगे मैं यह जबरदस्ती की शादी बर्दाश्ट नहीं करूंगा चाहे खांदान की नाग कटे या मा को पुरा लगे मुझे किसी की परवा नहीं है अमर यह क्या बत्तमिजी है अपने मतलब के लिए बढ़न का अदब ल मांगो ठीक है तुम कहती हूं तो मांग लेता हूं माफ कर दे माँ अभी तुम्हारे कहने पर मैंने माफी तो मांग ली शादी नहीं करूंगा देखिए आप उजर्गों के बिच बोलना या अपनी राए देना है तो बत्तमिजी लेकिन जब घर में आग लग रही हो तो वुझाना सबका फर्ज बन जाता है मेरी राय थी जब वो उस लड़के से शादी नहीं करना चाहता तो जबर्दसी क्यों की जाय रही है अगर अगर जबर्दसी ना की जाये तो तो वेहतर रहेगा कि एक बात मेरी समझ में नहीं आती मा कि इस शादी के लिए तुम राजी हो पिताजी राजी है यहां तक के भाईया भी राजी है मगर भावी राजी नहीं हां भाईय अपने अपने दिल की बात होती है ना हो सकता है कि भावी के दिल में कुछ और बात हो अभी तुम्हारा साथ ही नहीं दे रहा है तो तुम मुझे भूल जाओ भूल जाओं या तो मुझे भूल सकती हो मैंने तो तुम्हे भूलाने की स्प्रेटिस भी शुरू कर दी है या बकवास कर रही हो हां मैं अपने खांदान की इजजत के लिए अपना प्यार नारियल की तरह तोड़ सकती हूं मेरे भेगाने मेरी शादी एक बहुत नालाइक ल बाल्टी भर भर के शराब पीता था ये काहानी तो सुनी हुई लगती है जरूर सुनी होगी वो तो कोठे पर भी जाता था परसो मुझ्रे में गुजार दिये उनकी कंपनी का दिवाला निकल गया और इंकम टेक्स रेड मार कर साब कुछ ले गई आशा की बच्ची ये काहनी मेरे बीया ने सुनाई तुमारे भई का नाम क्या है शामलाल अरह मुझे माण exemplo करéf कर दे मम मैर्चिस झोड़ता मुजे मसह प्र दे निये इटो बता इतना मसका क्यों लगा आया शरम वाला कर शादी के लिए इतनी लंबी जबान लेकर मुसे लड़ रहा था तब शरम नहीं आ रही थी आई न मा तभी तो राज बर सोया नहीं मैं कितनी गाले दे मैंने अपने आपको मालूम है मैंने का के अभे नालाइक अमर अरे जिस मा के पैरों के नीचे सारी राज जमीन पर नाक न गड़ता रहा देखोना मेरी नाक भी छिल गई है मा ए मा मुझे तेरा फैसला मंजूर है कौनसा फैसला अब वही शादी वाला अच मेरा लाजना मेरा मुन्ना मेरा बेटा अरे बेटी है सुन्ति हाँ अमर् अच्छों है अरे आरे मा है सुलो तो ले उसलै है मा पर एक ब्रक में नहीं आए यह दिए रात में अमर्पर किसी ने जादू कर दिया जो अचानक शादी के लिए यह क्या मर कल तक तु बिलकुल आग बनावा था आज बरफ बन गया अरे भावी जब असलियत का पता चलेगा तो तुम भी चौक जाओगी यह जो शामलाल जी आयते ना वही तो आशा के बड़े भाई है क्या है फिर मैंने खामका उनको जुट बोलकर अपनी कमपनी को दिव अब तो तुमारी खित्मत में पहले हाज रहे अब तो तुमारी चांदी है कि कि अ कि अ कि अ कि अ कि दुल हे राजा की सूरत देखो बस एक जरा धुमकी कसर है तया दुलहन है या लिली घोड़ी लगा में कहीं इदर उधर है तईया धुलहन है या लिली घोड़े लगा में कहीं इतर उदर है बाबा धुलहा है कैसा नरीडा देखोरे कहीं साथ खाएगा अपनी धुलहन का चहरा चुपाओ अपनी धुलहन का चहरा चुपाओ हार दुल्हा भाग जाएगा तो दुझे राजा की शूरत देखो बस एक जरा तुम की कशर है तो या दुलहन है या लिली घोड़ी लगाम कहीं इधर उधर है देखो क्या बैगंसा साथी मिला दिखने में एकदम बुधू मैंने भी सोचा था क्या क्या मगर फूटे तरम हाए गत्टू खुला घुमता खुला घुमता तो देखा गत्टू खुले हुए लाल चुनर है दुले राजा की दुले राजा की दुले राजा की सूरत देखो बस एक जरा घुम तकर है या दुलहन है या लिली भोडी लगाम कहीं इधर उधर है लाजा की दुले बस्टू कबजिऄomme कमाल है भावी मैं तुम्हें नीचे ढूंब रहा हुँ और तुमिया हेली बैठियो मेरे ठीक नहीं है चलो ना भावी कितना मज़ा आरहा है अमर मेरे बास सुनो सच मुछ मेरे तीक नहीं है न तुम्ही से नहीं मानहोंगी तुम्हें गोर्प उठाके लेजा पर जा पर जा आओ छोड़ एक मिनिट वाह क्या पोज है रेड़ी वान तूट तूट त्यरी कि मैं इसमें फिल्लम डालना में भूल गया एक मिनिटा मैं अभी रोल बरके आता हूं देखो मैं मुझे तंग मत करो अरे तंग करने के तो अब यस लीज़ना है और सबसे ज़्यादा तो वह तंग करेगा जो आने वाला है कि अचिए कि अचिए यूल जहाँ, तु कहाँ, तु कहाँ, इले दीरे. झाल झाल करहगा तूछायू नुर जहाँ, तू कह, तू कह, तू कह में यहाँ तू मेरे रोर, दिल कसरूर, पुर न दू, रोरना न दू, जले तू, जले जले चाहाँ हपा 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 यहास, तोु क्विता में यहाँ, तू मिरनों दिल कंग, हो ना नहूद, जली तू जली जएाँ Hey, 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 hey! गुणकाय निरिम। जंशी शादन खोटों में सार चुपा तुरे मेरो हूं तुस्रे युभी दिल तुई चाहे मेरा हाभा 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 लोर जहाँ तू का तू का मेरा हाँ, तू मेरा रू, दिल के सुरू, हो ना न दूßer, हो ना न दूर, जली तू जली जाहे कर दो जो को आदे़ा पीन टुर्ण Sun पreten कर दो अगा हुआ हुआँ हुआ हुआ हुएूबंध कर लो चाता कही सब्सक्राइब पर दो ऐूत सबस्क्राइब PODY मेरा बदन अगर चू मलू क्या हले होगा मेरा हाभा, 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 हाभा नूर जहा, तू का, तू का, तू का में यहा, तू मेरा नूर दिल कजरू ओ नननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननन फञास वो, जो कलो होए हो क्लाओई प्योँ एा क्लो और रूम वो, प्योब debugging दो आप अरे राम बाभु आख तुमसे भी कुछी नी का उच्टी नहीं पिदाजी इसमें ताजुद की क्या बात है पिता जी भाईया और भावी में कुछ खिश्पिठ हो गई होगी और यह महरानी दुनिया आती है इनकी बला से और जाती है इनकी जूती से इन्हें क्या मस पड़ी रहती है आराम से अपनी बगवाद कर मालिक कि मालिक राम बाबु कल राज जब बाहर जारहे थे तो मुझसे कह गहे थे कि मैं कंपनी के काम से बाहर जा रहा हूं तो कंभग तुने पेले क्यों भता हरृप हरृफ एई हेए कंपनी की काम से, ऐसा कौन साम निकल रहा है। गुद मॉर्निंग। ये ये कौन सी जगा है। ये मेरा घर है। मैं यहां किसे आया। मैं तुम्हें यहां लाई हूँ। एक होटल के बाहर शराब के नशे में धुद पड़े हुए थे। शायद लोगों ने बाहर उठाकर फेक दिया। ये तो अच्छा हुआ कि वहां से मैं गुजर रही थी और तुम्हें यहां लेहाई। लगता है तुमने जिंदगी में पहली बाशराब पी है। जो अब तक तुम्हारा सरदुख्रा है। एक काम करो, चाय पीलो, चल्दी से नहां धोकर तैयार हो जा। मैं तुम्हें घर छोड़ाती ह। घर? मैं अब उस घर में वापस जाना नहीं चाहता। कैसी बाती कर रहे हो। तुम्हारा नशा उत्रा नहीं अब तक। नशा तो सारी जिंदगी था मुझे, छूटी खुशियों का नशा जो आज उत्रा है। वह घर तो मकारी और बैमानी का एक स्टेज है। जहां लोग अपने चेहरे पे धोके बाजी का मेक अप करके शराफत की अदाकारी करते हुए फरेब देते हैं। मैं ना तो उस घर में कभी जाना चाहता हूं और ना यह किसी की सूरत इतना चाहता हूं। लेकिन ऐसे कैसे जिंदगी गुजरेगी। जिंदगी की अपरवा भी किसको है। मेरे लिए तो बस अब एक ही रास्ता बचा है। और वो है मौत। यह क्या बेहुदा बात हुई। बिला वज़ा जान दे दोगे। हां तो क्या हुआ। मेरी मौत से किसी को क्या फक पढ़ने वाला है। लगता है कोई गहरा सत्मा पहुंचा है इने। इस वक्त अगर मैंने सहरा ना दिया। तो आदमी हारके अपने आपको मौजों के हवाले नहीं करता। बलकि कोशिश करके खुद इनके के सहरे किनारे पहुंचाता है। लेकिन अब मेरा कौन सहरा है। मैं हूँ तुम्हारा सहरा। मुझे खुशी होगी तुमारी खुश्यों को देखकर। तुम जब तक जाओ, मेरे महमान बनकर यहां रह सकते हो। लेकिन कसम खाओ, कि भूलकर भी खुदकुशी की बात अपनी जुबान पर कभी नहीं लाओगे। इपा बेटी, हामा। हुस्पिटल से डॉक्टर्स आये हैं। उन्हें बैठाओ, मैं अभी आती हूँ। तुम चल्दी से तयार हो जाओ, मैं आती हूँ। नमस्ते जी। डॉक्टर दीपा, आप यह कहने के अनुसार शोग के सारी तयारें पूरी हो चुकी हैं। और यह ही शोग की बागी टिकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा जी, अब हम लोग चलता हूँ। तीपा जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आप चलता हूँ। ऐसे नहीं, जाने से पहले तुम्हें टिकेट खरीदना होगा। किस बात की टिकेट। जिस हॉस्पिटल में मैं काम करती हूँ। वहाँ अंधे बच्चों के लिए वाट बनाना है। उसी के लिए डॉक्टर्स ने मेरे डांस का एक चारित इशो रखा है। उसी की टिकेट बेचनी। तो फेर ये सारी टिक्टे मुझे दे दो। सारी? पेच दूँगा। आज घर जल्दी आ जाना। क्यों? क्यूंकि आज मेरा करवा चौत कवरत है। अच्छा। हर सुहागन रात को चान देखने के बाद अपने पती की आरती उतारती है और तभी कुछ खा सकती है। और अगर तुम देर से आए, बाद भूकी रह जाओंगी। ओ, फिर तो मुसिबत हो जाएगी। एक काम करते हैं। क्या? मैं काम पर जाता ही नहीं। तुम दिन वर मुझे गोद में बटा आगा रखना। शाम को मेरी पूजा करना। और रात को खाने में मुझे खा जाना। चोड़ा। बेशरम कहीं के। कहीं के? कहीं के मतलब, मैं तो यहीं काओ। चला काओ भी आसे। आओ ना, क्या ओगे तुम्हे। ले। खा। खाना। देख, नखरे मत कर। क्या है। क्या है। क्या है। साथ चलना है क्या। चलो। अरे भागवान, अगर भूग बर्दाश्ट नहीं होती, तो किस ने कहा था कि करवा चोट कपरत रखो। तुम चुपरोहजी। यह भूग के मारे बुरा हाल हो रहा है। और तुम्हें मजाग सुझ रहा है। इस चान भी तो नहीं निकलता। पहे नाम भगवान का, आपरत रखना काम नहीं है मामूली इंसान का। मा, मुझे चक्कर आ रहा ह। शरम तो आती नहीं, चक्कर आ रहे हैं। क्या कहा। मैं यह करा था कि मान लो आज चान नहीं निकला तो फिर कल शाम तक भूग रहना पड़ेगा। मा, शुक बोला जी। ऐसी गंदी बात मुझे क्यों निकलता हो। मेरे मुझे निकाने चान थोड़ी निकलाएगा। वो तो जब निकला निकलता रहेगा। अच्छा, बोला। अच्छा, बोला। बीटा, चान देखे। चल, मा, चल, चान दोड़ी। ढूंडो, मा महीं लेगा नहीं। मा, आज के दिन सुहाकन वृत रखती है। कि अन से बले ही पेट खाली रहे। अगर सिंदुर से मांग, कभी काली न रहे। पती के साय में जिन्दा रहे। और उसे के गोद में मुस्कुराती हुई इस अनसार से चली जए। आज, आज तेरी इस पेटी के सुहाक का रखवालन नहीं आया, मा। अगर मेरी तपसा सची है, तो आज तुम मेरे पती के दर्शिन करा के रहेगी। बना, मैं यही तेरी चोकट पर सर पटक पटक के जान दे दूगी। क्योंकि यह मेरे पतिव्रता धर्म का अपमान होगा। तेरी इस बेटी की आन का अपमान होगा। मतलब, मतलब तेरा अपमान होगा। यह दोगी। चुल, क्या होगा है तेचि चुल ना? क्या होगा है तेचि क्या होगा है? उँल ना? देख, जब तक मेरे मुराद पूरी नहीं होती, तब तक मैं यहां से नहीं हटूंगी, तुझ जा मुझे विश्वास्ता की, दुर्गमा मेरी प्रात्ना जरूर सिवकार करेंगी, और आप मुझे जरूर मिलेंगे, यह लीजे परशाग, इसमे थोड़ा जहर में मिला दो, पहतर ऐगा, यह आप, यह आप कैसी बात कर रहे हैं, चलिए, घर चलि City, घर, कैसा घर, मेरा कोई घर नहीं और चिसे तुम घर कहती हो, वह घर नहीं नर्क है नर्क जो कि यह क्या हो गया को अपनी घर को सिर्क हट क्या है पता है पिताजी कितने परेशान है और एक सफर कि लिए बिनार इप Nep отдjanze करती रही प्रभू तेरी भगवान को वह भात पुराने हो गया मिटी पर सोने को मपानी चुछा आप उतर चुका है अब नहीं चाहिए कर देशा रहा है हुए पूरिखना दिया जब जब जनम लूँ मैं हर जनम में तू ही हो मेरा पियार छूटे को भी राई साथ अपना संग संग रहे सका मेरा सजना जयते रहे मेरा जयते बेवान और नदया जयतना थे लोग संगण फॉनम मेरा मेराम संगेन ज कर वेरा जलко हमारी है आपक्र thyroid सिस्क्रीन सनने तो चांद समझ के बड़ तोड़ दिया था अरे गंगा जल्दी को पूजा कर सामा लेया ना भाई जल्द से खाना लगा लो हाँ तीन बार गुमाते हैं एक बार पे कम चला रही हो चलो इसा लगता है पूजा करके भगवान पैसान करें हैं लोग यह करी तूने अभी तक मेरे आर्थी नहीं उतारी और खाने बाट गई मैंने तुमारे फोटो की आर्थी उटा ली तभी आयू खाना खाने यह मेरा अपमान है और इसकी सदा जरूर मिलेगी आज मैं तुझे जबर्दस्ती खीच के ले जाओंगा और ऐसा मदा चखाऊंगा कि अगले करवा चोग तक तेरे हाथ फड़ फड़ाते सूखे पत्ती की तरह हिलते रहेंगे फड़ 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 चाल जाब अगर अगर आज मेरे साथ नहीं आई तो मैं क्या करेगा दूसरी शादी कर लोंगा जुल्म करती हो भागवान क्या करती हो तुम्हेरा दामाद है आज करवा चाओ थे कम अज कम आज के दिन दो उसको मान दो विटा के एक निवाला खाना तो कहला हुआ तुम्हें प्रहोजी मेरा सीर फिरा हुआ है किसको कितनी इज़त देनी चाहिए मैं अची तरह से जानती हूँ मैं तुमसे इज़त का पाठ नहीं सिखना चाहती भाभी भाभी चलो भाभी जली से तैयार हो जाओ शोव देखने जाना है क्यों आशा नहीं आज मेरी तभी ठीक नहीं है तुम लोग जाओ अरे लोग कमाल करती है अरे इतने प्यार से मैं तीन टिक्टे लाया हूँ और तुम कह रही है कि हम दुनों चले जाए बिलकुल नहीं जाएंगे तो तीनों जाएंगे वरना कोई नहीं जाएंगा क्यों आशा आज मुझे मत सता हो भागवान के लिए मुझे अकेला छोड़ दो अरे अब भावी अब आपके भावान है ही नहीं तो हम लोग क्या करें वरना हम दोनों आप दोनों को अकेला छोड़ दे भावी तुम्हें तुम्हारे भावान की किसम जिसकी तुम सुबा से लेकर शाम तक पूजा करती हो आब तुम इनकार करी नहीं सकती मेरी अच्छी तुम सुद्रों के देना अच्छा तो यह रहे पूरे पचास हजार रुपए तुम्हारे शो के बच्चे हुए टिकेट्स बिग गए मुझे पता है तुमने अपने जान पैचान वालों को टिकेट्स मुफ में बांट पूए और यह रुपए अपनी जेब से दे रहे हूं ऐसा क्यों किया तुम दिल की खुशी के लिए अब क्या कहूं मेरे पास तुम्हारी इन बातों का जवाबी नहीं है तुम्हारे प्रियो आया चिस्तिar एता प्रियो दिल में तडब नस नस में चुबर, जल जाल मेरा क्या पूछे किसी से जग प्यार हुआ, फिर क्या हुआ, किसी से जग प्यार हुआ, यू लगता कोई चांदा चिकल के पार हुआ, किसी से जग प्यार हुआ, यू लगता क्या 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 हुआ, झाल, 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 झाल साथ बरत का भुट्धा भी देख बजाए सीती मर गई शहर का ये रंग हुआ शहर का ये रंग हुआ मैं जिधर जान की खुदरता रंग हुआ मैं जिधर जान की खुदरता हुआ मैं हाही मूंन मूंन ले थी और शहर को मैं जिधर जान की जान की खुदरता हुआ कंच्ट और जूब के लगजने कि अ तुट धुट जूए से ए हाँ हाँ तान के सीना लाख चलू, पर बात दू हूँ, एक सची गोही, अर इस उनके सकी फिर तू भी मुझे, जाहें तहले, अकल के कची ही, होतो ही, देखना क्या कर दी में, जिसको देखके जीना, तुसी पे मर दी में, कि देखके जिलीना तुसी में, तुसी पे मर दी में, तुसी में, तुसी में, बढ़ गई मैं, जिसको देखे के चिना सुसी में बढ़ गई मैं, जिसको देखे के बललल बलल बलल बढ़ गई मैं आना मर गई, निया अनि को अरगई, जिसका यो मर गई हाँ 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 है कर अगया अ है कहां से आ रे हैं महाराणिया अमरों राश्य के साथ पिक्चर गई थी अगर तुझे कुछ हो जाता तो बिरादरी में तो मुँ मेरा कला होता ना लोग कहते सास में बहु का ध्यानी इने रखा और चुप क्यों है बोलती क्यों नहीं माजी, तीता दीती को हम दूना दुने जबर्दसे ले गए थे, यह अपनी मर्जी से नहीं चली थी इस घर में मेरी मर्जी चलती है तो इसे सब जबर्दस से ले जानी वाली कौन होती है अरे इसमें कौन सा गुनाह हो गया», जा आप इतना डाट पद पड़कर करें देखा मा कल आई है और आज तुझ से जबान लडाना शुरू करती क्यों इस घर में सच बोलने को जबान लडाना कहते हैं अभी अंडे से बहा निकली नहीं अच्छ उंच माना शुरू करती है कि इस बाद की माफी कुद्धर क्या है मेरा अभी बोले जारी है तरी यह मजार अभी मजार चाहती हूं आशा चुब्धे हो जाए अपने समझे का है अपने आप माजी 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 यह क्या करें आप छुड़ दें मेरा हाँ चाल चाल माजी दुबारा मुझे पर चड़ी बड़ी मत उठाना मैं आपकी इज़त करती हूं इसका मतलब यह नहीं कि आपकी मुफ्ट में गालिया और चड़ीयों की मार खाओ रहे नाम भगवान का तुम चुप रहा आज तुने मेरे चड़ी तोड़ी और मैं तुछे आज है इस घर से निकालती हूं निकल निकल इस घर से मा इस घर से कोई नहीं जाएगा इस पर हमारा भी हक है तो तो जो रुका गुलाम बेवे के तलबे चाटने वाला मुझे नमकी देता है दंकीनी दे रहा हूं समझा रहा हूं कि अभी वक्ते सुधर जाओ सारा घर बर्बादी की किनारे पर आप उचाए फिर भी तुम्हारी आखे नहीं खुल रही है मैं तो कहता हूं कि सरे फसाद की जड़िये है अमर हमर यह क्या लगा रख है तुम दोनों ने मैं मना करती जा रही हूं कोई सुनता नहीं तुम दोनों की इतनी हिमत बढ़ गई है कि मां को जवाब दे रहे हो उन्हें आँखें दिका रहे हो उन्से जगना कर रहे हो चलो म कुछ नहीं सुनना चाहती है माफी मांगओ ठीक तुम कह रही हो ता हमें माफ कर दो माफी नहीं टोफी नहीं को अलगा की गशाने की दिन्राथ कोशी कर रही हूं तो मेरी कोशिशों को नाक हम क्यों करते रहते हो मेरी महनत पर पानी क्यों फेरते रहते हों मावी तुम्हारी महनत से घर नहीं बचने वाला अब यह मामना बहुत आगे बढ़ चुका जिन्होंने कोशिश करके लगाम हाथ में पके नीची वो तो 24 घंटा रहे नाम भगवान का रहे नाम भगवान का लेते रहते अगर पहले कैसे लगे यह फूल यह सब क्या हराम तुमने इस अंधेरे दिल में चुटिया चलाया है उसके बदले में जिंदेगी पर तुम्हारी जाओं में फूल भी करता रहूं तो भी कम है लेकिन यह सब किसलिए जनम दिन मुबारको दीपा तुम्हें कैसे पता चला कि आज मेरा अरे तुमने हमें नया जनम दिया है तो हम क्या तुम्हारा जनम दिन भूल जाएंगे हमने कहीं से पता लगाई लिया रफी पटे इतनी सी बात के लिए इतनी कीमती अंगुठी दीपा तुफ़ी की कीमत नहीं देखी जाती बलकि तुफ़ा देने वाले की नियत देखी जाती है लग अच्छा तुम चलता हूँ और हाथ तुम तुम शाम को तयार है ना क्यों बाटी है हमारी तरफ से पेटी राम की यह हरकते मुझे कुछ ठीक नहीं लग रही है संबलके रहना बेटे तुम चिंता मत करो मा दरसल राम के दिल में गहरी चोट लगी है अगर मैं इसे सहरा न देती तो शायद यह खुदकुशी कर लेता या शराब पी-पी कर अपनी जान देता थोड़ा सा वक्त अपने आपा यह खुदक लगेगा अमा लेकिन यह मेरे ही लाट से ठीक होगा दश्तिय धनराज जी आये जमना दाज जी आये जमनाराण देव की जाए कैसे बागा वेटी के लिए लिफापा लाया हूँ जी उसके पथी ने उसके लिए बज़ाए बोलो शरी सत्तिनारान वह गया? है वुमारेटी क्या बात है पिताजी? तुमारे लिफफा है हुआ है लिफफा? फिरा क्या हो? आरे रो क्यों रही ये? लल्लू लल्लू दूसरी शादी कर रहा है पिताजी ये नाम बख.. ये दूसरी शादी का रिष्टा जरूर आपने लगाया हुआ नहीं है प्रेमीवा है यानि कि लव मेरेज हां में मदल जरूर कर रहा हूँ क्योंकि शादी का पौदा एक जगा पर न जमे तो वहां से उखार कर दूसरी जगा पर जमाना ये तो मेरा काम है नहीं तो मेरे को कमिशन कौन देगा बोलो श्री सत्यनास तेरा जमाना उखारना मेरे जिन्दगी तबाह कर दी मा अरे क्या बात हैा रो खियो ये क्या है शादी का काड़ किस कार ला दूसरी है यह हां ला अरी बे фин के जिन्दगी फेट्मर जहिसे गोफ्याइज कर रहा है यह मेरा बैट्स के जिन्दगी खराल नहीं मैं तो उसका मंदाश कमोंत उसके मूपत तुम्हेख काम करोगे ? यू कृसी अपने घर ले जाओ ओ मनगलाम भगवन विश्नु, मंगलाम कारू क्यो नहीं हो सकती। तुम्हारी अपनी पत्नी होते हुए, तुम दूसरे शादी नहीं कर सकते। ऐसी बीबी क्या , जो अपने पत्नी के नहीं हो सके। इन्होंने मुझे सब कुछ बता दिया है मैं अपनी मर्दी से यह शादी कर रही हूँ सुन लिया ना चलो जाओ अब अलता मत कहो जी आखिर मैं तुम्हारी पत्नी हूँ पत्नी और तू उमा पत्नी तो वो होती है जो पती के सुख दुख में साथ दें अपने पती के घर को स्वर्ग बनाएं उमा औरत के काम से ही घर में बरकत आती है जब वो जाडू लगाती है तो आने वाली मुसीबते झाडू के तिनकों से टक्रा कर वापश चली जाती है जब वो चूला जलाती है तो ईश्वर के नजर में वो तपस्या का चिराग माना जाता है और ईश्वर उसी घर में सुख की रोशनी भी खेरते हैं जब वो कपड़ेत होती हैं तो उन कपड़ों के साथ साथ उसकी तकदीर का मैल भी धुलकर साफ हो जाता है अवरत कहने को तो घर का काम करती है लेकिन असलियत में अपना धरम निभाती है अपने हाथों से अपनी तकदीर अपना मुकदर सवारती है और एक तू है तू जो अपना घर अपना पती छोड़े कर अपने मा के गोद में पड़ी है ठीक है मैं तुझे देखनूंगी चल बेजी, नहीं मा, तुम जाओ, क्या मतलब, मैं इनके साथ अपने घर जाओंगी, लगता है यहां आकर तो पागल हो गई है, यहां आकर ही तो मुझे आकल आई है, अगर जूटी आकर में घर बैठी रहती, तो यह दूसरे शादी कर लेते, तो फिर जा जहनम में, मार भीक तुम्हे काम करो, तुम्हा आगे निकल जाओ, मैं इन लोगों को समझा क्या आता हूने, तो यह बाद में घर बड़ करेंगे, जाओ, अज़, अज़, यह लेना, और यह अपने नाटा कंपने में बाट देना, और उनको कहना घर जाके सोजाओ, हाँ सबको सुला देता हू हलो, पिता जी, मैं लल्लू बोल रहा हूं, हाँ, बोल बिटा, क्या आइडिया बता है था आपने, तीर बिल्कुल निशाने पर जाके बैठा हा, अच्छा, और और उमा, उमा मेरे सदा आ गई, क्या बात करता है, और शांता, मा जी जखमी शेरनी की तरह चाती पकड़ के ख़एगी, रहे नाम भगवान का, वाग कही रहे नाम भगवान का, जर सुन वो कांटि वाली शेर मी आरी, फोन रख दे, आओ कांटा ने, वो में शांता, आओ, अच्छा, पर जाया जखुआ, और यह, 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 नहीं, तो क्या क्या यह, तु मारी आप में अगर मच के आ कीचर होगा मेरे लाजली बैटी अपने से जराज चले गए हो मतलब शैतानों की टीम आधी हो गई है नहीं मेरा मतलब है कि बहुत दिनों बाद अकल आई उसको काफी दिन गुजार लिया उसने इस घर में अगर पहले चली गई होती तो अब तक दो बच्चों की माँ बन चुकी होती कैसे उल्टी सीदी बाती करते हो जी अब मेला क्या होगा मेरे देख भाल कोट करेगा आंकों पर चश्मा लगा हुआ है और अकल की अंधी हो इस घर में तीन तीन बहुएं और जिसके तीन बहुएं होती है वह आदी दुनिया के मालकीन होती है अभी रोना धोना बंद करो चेर का डिजाइन ठीक करो रोतरा ज्यादा रहनक लगती ह कि इतने सारे निकल कहां से रहें आंकों में नलला हुआ है क्या चल्षा सब्सक्राइए है कि अहीं है कि थी दो आइख और यहार तो जाना पेचान लगता है हां याद है सिता भभी का इना हां तुमारे मस कैसे है यहार उन्होंने ही मुझे तौफ़े के तौर पे दिया है आप एक काम कीजे ला इस हार को बेचकर एक फोटो स्टूडियो खुल लीजिए और एक छूटा सा घर ले लीजिए आओ बैठो देखो मा पहले बात यह हार बेचकर फोटो स्टूडियो तो दूर की बात रही हम मकान भी नहीं खरीच सकते हैं दूसरी बात यह कि किसी का दिया हुआ तोफ़ा भगवान के प्रशाद के बराबर होता है और प्रशाद को इंसान बेचा नहीं करते हैं है ना तीसरी बात तो तुम जानती हो कि मैं एक इमानदार और गैरतमन आदमी हूं हो ना तो मेरी प्यारी धरम पत्नी यहार तुम ही पहना करो इससे पती खुश होता है और पत्नी भी खुब्सूरत लगती है अरे कांता कांता यह दादी मां को देख किस गुबारी कितने मुफलाई वेठी है जब से उमा बुअ क्या चली गई इंकी कभ वाली की ती मुझ चूट गई अच्छा कांता दादी मां सुबह सुबह कैसी चिल लाती है यह बता तो बता आओ बता बड़ी बहु अरे ओ करते हैं दोनों को तुने ही सिखाया नहीं मां जी बच्चे मासुम होते हैं उनको कोई क्या सिखाएगा अरे बहू तो इसे नहीं जानती पहले मेरे बेटे को खा गई और आप इन बच्चों को मेरे खिलाफ सिखा सिखा कर मुझे टी बी लगाना चाहती है मुझे माज़ डाला चाहती है बस कीजिए माज़े बस कीजिए हर बात की एक हद होती है तुबे शाम आपके ये ताने सुन सुन कर जहर का गोड पीकर जी रही हूं सिर्फ इन बच्चों की खाते वरना कपकी खुदकुशी करके मर गई होती अरे तुझ क्या खुदकुशी करेगी हजारों को मारकर मरने वाले ढ़ें इससे पहले कि तुझ अपने जहर से मुझे डस ले निकल जाए इस गर से मुझे नहीं जाए तु आज तेरे ये नालायक बच्चे क्या करती हो भागवान बच्चों को घर से बार ने कर रही हो हम चले जाते हैं नहीं गंगादिदी यह क्या करी हो पागल हो गए हो इन मासों को ले जाकर पालोगे नहीं फुट पाथ पर नहीं यह लोग इस हवेले में रहेंगे क्योंकि यह इस घर के सदस हैं हाँ इनका भी इस घर पर इस जायदार पर और उनकी तरफ पुरा हक है और ये हक इन मासमों को मिलना ही चाहिए ओ हो आज भूंगट में रहने वाली सीता की मुँ में जपान आ गई हक की बाद करने लगी चल चल तो भी निकली इस घर से माजी अमर अंदर मत जाओ क्यों क्या हुआ माजी बड़ी दिदी छोटी दिदी सब को घर से निकाल रहे हैं और पिताजी क्या कर रहे हैं वह बिचारे मजबूर हो कर टेल रहे है हाई डाड है हाँ बेशरम बेहया तेरी इतनी हिम्मत ये सिगलेट पीके बाब के मुझे भूग रहे हैं अभी आपने हिम्मत देखी कहा है बाबुजी अभी तो हर रोज में आपके सामने बैठकर शराब पिऊंगा दुनिया बर के जुवारियों को घर में लाकर हर रोज खेलूंगा इस घर को गिर्वी रखवा दूंगा और जब भी कभी तब्याद खबराएगी तो किसी मुन्नी बाई के कोठे पर जाकर अपना दिल बहलाओंगा कि वाब बाबुची वाँ क्या मिलिटरी वाला हाथ मारा है इसे काज उपर रखा था इसी की तजरूरत है आज पहली बार आपने इस घर में हाथ उठाया है इसे उठाए रहने दीजे यह आज तक नीचे था इसलिए इस घर की बुनियादों में अशान्ती के दिमक लग गई थी इसे उठाए और जोर से खुमाईए और इस घर के यह लीजिए अपने मशिंगन और भून के अटाली इस घर के शांती को अब अब जी लीजिए और भून के अटाली इस घर के शांती को भून के अटाली इस घर के शांती को भून के अटाली आज मेरे तुने मेरे मन में सोयवे धनराज को जगाया है धनराज के अंदर सोयव कोई नहीं जाएगा Andra शानता मैं तुम से आखरी बार कहता हूं अंदर जाब अगर तुमने भी जित की तो मैं कमारे भी हालत खराब कर दूंगी तुम मेरी हालत खराब करेगी तो फिर रहे नाम भगवान का तुम मेरी हालत खराब करेगी मुझे माद खराब करेगी मुझे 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 म जाब बगवास बन इंसान की इजड़त उसके अपने कर्दूतों से होती है जुम की लाटी से अगर दुनिया का सर जुगाने की कोशिक करोगी तो खुद का सर तूटकर अपनी कर्दों में गिर जाएगा जाव अंदर जावना लाटी मार मार के सारा जिसम नीला कर दूँगा जाब जाती हो ना मारूंगा भी और तुम सीता तुम पड़ी लिख्यों ना समझदार हो इस घर के माहुल को समझती हो ना तुम ही खोड़ के जा रही थी चला बस दोना दोना बंद ऐसे आरद में बच्चियां रोया नहीं करती है बना होने वाले बच्चे के सिहत पूरा स अधर पड़ता है तो जब तक हम ना कहें नीचे नहीं आना जाओ पर जाओ पर अगर तुमा जी चार नो करो रिक बावर्ची का इंजाम करो यह हमारा होकम है जाओ अर यह क्या है मेरी बहु बोटली लेकर जारी थी जा अधर जानदर जानदर है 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 तुम तुम को बढ़ों के मूह लगना किसने सिखाया है बला इसने अच्छी बात अभी तो तुम काम पे जाओ मैं शाम को तुम्हारी खबर लूँगा तुम सास की लकडी तोड़ती हो अगर आएंदा ऐसी हरकत की तो सर तोड़ दूगा चलो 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 अंदर जाओ किताब उठा और पढ़ना चिलो करो चलो चलो नहीं तो मारूंगा चलो अब तेरा लाक लाक शुक्र है आज मेरी जरा से इम्मत ने घर की डूपती वी नया को बचा लिया तो यह नाम भगवान का मूझ काला हुआ शैतान का पिता जी को लड़का हुआ है तो मैं जा करूँ जाकर आके लिए खुश्या मनाओ करें भागवान इतनी खुशी का मौका है गुस्ता दूग दे और भाराजा आज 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 नहीं मैं तुम्हारे ले मत चुकी हूँ यह मेरी समाधी है तुम क्या समझती हो मुर्गा अजान नहीं देगा तो सुभा नहीं होगी जिद्धी नीम चड़वेट करें लिख लाओ ना देखो जरा इधेर देखो गुसा चोड़ दादी माँ दादी माँ दादी माँ प्यारी प्यारी दादी माँ देखो जरा इधेर देखो गुसा चोड़ दादी माँ आली मी खरंगर आन अर्पा है याद तुम्हे कपसे दादी मा, दादी मा, प्यारी प्यारी दादी मा, देखो जरा इधर देखो, खुसा छोड़ दादी मा दादी मा, दादी मा, प्यारी प्यारी दादी मा, देखो जरा इधर देखो, खुसा छोड़ दादी मा जिस दिन से तुमने कुछ खाया नहीं है बच्चोंने नीवाला उठाया नहीं है जिस दिन से तुमने कुछ खाया नहीं है बच्चोंने नीवाला उठाया नहीं है हमने कभी ऐसा दुपाया नहीं है मर जाए क्या दादी मा मर जाओ इसकी बलाचे ये तो ये ही जाहे कब से दादी मा दादी मा पेरी पेरी दादी मा में को जरा इधे देखो गुसा चो दादी मा दादी मा दादी मा पेरी पेरी दादी मा दिको जादी मा देखो गुसा चो दादी मा दादी मा दादी मा दादी मा दादी मा दादी मा आलू पालक में थी महके हैं मजेदार मकई की रोटी पे असली घी की दार चटनी नव रदन की है आम का आचार मुं में पाने आया ना फेला वह मेरे इ होडी रदीन नख canyon थेरिक क até तति मातां की OD धरी मातां बेखो जगोन जड़ी तनी मादे की थाना खाके बोलो तो बिस्पर लगा दी से मेली वाला सर में दबा दी खाना खाके बोलो तो पिस्तर लगा दे देल चमेली वाला सर में दबा दी चंगा करे ऐसो जब जूएगी रादे उस्तो चलो दादी मा पथर को देख के उठाना रह जाओगे नीचे तब के दड़ी इनमाओ दड़ी माँ देखे जा इधर दिखो हुष्यम झाये जडूसी नव्ट थे दादी मा, दादी मा, बेरी बेरी दादी मा, देखो जरा इधर देखो गुता चलो दादी मा. कि याद तुमने एक दिन कहा था मेरे जीने से तुम्हें खुशी होगी तो आज मैं तुमसे पूछना चाहता हूं क्या वाकरी तुम मुझे खुश देखना चाहती हो हाँ बिलकुल तो क्या तुम मुझसे शादी करोगी समझा मैं शादी शुदा हूँ इसलिए शायद तुम चीज़क लेगा लेकिन फिकर मत करो मैंने तलाक लेने का फैसला कर लिया राम हाँ अब बेना साहरे के मुझसे जीया नहीं जाता अगर तुन्हें इंकार कर दिया तो जिंदगी बेमकसद हो जाएगी मैं वाके खुशी क अधर की जिंदगी का खात्मा कर दूँगा लेकिन राम मैं भी तो औरत हूँ ना सोचने के लिए जिन्दगी के फैसले करने के लिए मुझे भी कुछ वक्त चाहिए ठीक है सोच लो मैं तुम्हारे जवाब का इंतिजार करूँगा अरे दिपाजी आप बैची क्या देख रही हैं मैं देख रही हूं कि आज के मॉडरन जमाने में पती को भगवान की तरह पूजा जा रहा है जमाना कैसा भी हो दिपाजी मगर हिंदुस्तानी आउरत हिंदुस्तानी सभ्यता के अनुसार हमेशा अपने पती को भगवान का ही दर्जा देती है मगर पती अपनी पतनी को देवी का दर्जा नहीं देता ऐसा क्यों इस क्यों क्या जवाब मेरे पास नहीं है सीजा जी आज आपका ये रूप देखकर मेरा दिल भराया दरहसल मैं आपको कुछ बताने आई हूँ तरह दिल ठाम कर सुनिएगा ये आप अपने पती को जो इतना बड़ा दर्जा दे रही है उसकी पूजा कर रही है आज आपके इसी पती ने दूसरी शादी करने का फैसला किया है आप सच मुझ देवी हैं इस मंदिर में राम की जगह आपकी मूर्ती होनी चाहिए थी आज आप जैसी देवियों की वज़े से हमारे देश का सर उंचा है हमारी संस्कृति अमर है मुझे पूरा विश्वास है आपका कोई कुछ नहीं बिगाड सकता सीता मैं तुम्हें प् अचीज़ा नौशकार जिद्ध आज़र क्या वह कारती अब करता है में तेविर्टों के वहां है मगर अब बैंक से आपका च्छेक वापस आगया है यह यह कैसे हो सकता है कि यह आपका फोन इस्तब्ल कर सकता हूं तो आपने पैसे दे दी उसको लेकिन पोल नठाई बले आप ये सर हलो यहां एक मिनट पर राम बाबु पुछ रहे हैं कि चेक का स्टॉप पेमिंट क्यों किया गया पुझे देजिए इस यह स्टॉप पेमिंट मेरे होकम से की आ गया है आप को बोल रहा है मैं तुम्हारा बाप बोल रहा हूं और एक पैसा मत देना इसको यह सर आप मैं जानती थी अब जरूर्ल उटाएंगे ज्यादा खुशी का ढूंग करने की जरूत नहीं मैं तुमसे मिलने नहीं आया हूं वो हीरों का हार का जो मैंने तुम्हें दिया था हार हां मैं अभी लाई यह लेजिए यह तो खाली इसके अंदर का हार का है मैंने तो मैंने तेसी में रखा था तो वह हार गया का क्या यह बॉक्स उसे खा गया यह क्यों नहीं कहती कि तुमने अपने चाहने वाले को दे दिया है कि अब गया है कि इसी बात है निए तो मेरे दामद पर मत लगाई है तुम मेरी हर बात बाने के तेयार हो तो पर इस तलाख नमे को दस्ताखत करो मैं आपकी हर आंगय के सामनी सर चुकाने के लिए तैयार हूँ लेकिन तलाग से पहले मुझे ये तो बताईए मेरा कसूर क्या है कसूर एक सीधे साधे शरीफ आदमी के आखों में धूल चोकर पूछ रही हो कि मेरा कसूर क्या है अगर अगर अपनी इज़त के साथ अपना जमीर नहीं बेचा है तो अपने जमीर के किरेबान में जागकर पूछ अपने आप से कि तुने क्या फ़ाप किया है मेरा जमीर मेरा दिल मेरे भगबार की तरह पवित्र है मुझे किसी से पूछने के जरूत नहीं कि मैंने क्या भाप किया है यह वो रा मिनी रा जो अपने सीता की अगनी परिक्षा ले सके और यह किसी पर क्या हिल्दाम लगाएगा यह तो खुद मुझरिम है अपनी पत्नी के होते हुए किसी और औरत की इश कबू सवार है इस पर भूत तो आप के सर पर सवार है शिरी धनराज यह क्या करी है आप मैं इस वक्ता से नहीं अपने पार्टनर से बात कर रहा हूं कौन पार्टनर ना तुम मेरे पार्टनर हो और नो तुम्हारा अस कंपनी भी को अधिकार है आप शाहिए भूल रहें कि कानूनी तोर पर मैं कंपनी का एक पाटनर हूँ और अगर मैं चाहूं तो कंपनी तो एक तरफ इस हवेली को भी निलाम करवा सकता हूँ जिस बाप की उंगली पकड़कर तूरी चलना सीखा आज इसी बाप की कंपनी उसे घर को निलाम करने की धंकी दे रहा है तू इतला स्यादा हो गया तू वह एक बाप के लिए से बढ़कर खुशी का दिन और क्या हो सकता है किसके उलाद इतनी स्यानी हो गई है मुभारत को ब इसे पीर पड़ती हूं बतायों अरे नालायाक मेरी देवी जैसी पहुकत तुने कुलशा कहा इससे ताच्छा तेरे पैदा होते ही तेरे गर्ण गोंदे ते लिए तुम लोगों सब लोग मेरी मौत चाहते हो इस बाप की बस्ति में रहने वाला हर इंसान मेरी मौत कर रहा लोग में नहीं मरूगा अपनी सिंदेगी जी मोर ऐसे जीए है तुम में रिष्टा नहीं कोई नाता नहीं तुर्जा भी एक बाद मेरी सुने विटा ऐसे मंचा कि एक बार अपने बुले बाप को मर जाने थे कि उसकी अर्थी को कांदा दे थे उसकी चिता में आग लगा दियो उसकी बार जो जी महा है करना बिटा जो जी है करना राम इतने दिनों के बाद आखे हो अपने बच्चे का मूँ तो देख लो मैं और इस पाप की गठरी का मूँ देखू कि इसका मुँ उसी को दिखाओ जो इसका पाप है भावी क्या बात है भावी तुम रोखे रही हो अमर राम आया था उसने सीता पर हीरों के हार का चोरी का अलसाम लगाया और चाते जाते ये भी कह गया कि बच्चा उसका नहीं है उसका पाप कोई और है कि अच्छा है अब मुझे बताओ यहार तुम्हारे पास कहां से आया मैंने बताया था ने कि भावी ने मुझे यहार तुम मुझे से शादी नहीं कर सकती हां मैं दूसरे का सुहाग उजाड कर उस सुहाग के खून को सिंदूर बना कर अपनी मांग में नहीं लगा सकती बंद करो यह बक्वास मौना ऐसी छूटी तलीरों से बहुत धोगे खा चुका हूं तुमने धोके नहीं खाए बल्कि तुमारी आंखोंने तुम्हें खूद धोगा दिया है तुमने जिस अम्रत को जहर समझकर ठोकरा दिया वह सीता भावी अम्रत है वह सीता भावी हजार देवियों से महान है मैंने तुमसे प्यार किया और अब सीता तुम्हारी भावी हो गई यह तुमसे किस ने कहा कि प्यार सुर्फ इश्ख करने वालों के दर्मियान होता है क्या भाई बेहन का प्यार न होता तोस दोस्त में प्यार नहीं होता मापब अपनी ओलाज से प्यारा करते अ अ कि दो चाता तुम्हारा क्वा गल्बर के तुम्हें जान से माट लो अ किeles कि नहीं कितनी व पहते ह्परा का गल्र घोट अाब अइसन विश्वास हो गया विश्वास हो गया कि और जात बेवफाई का दूसरा नाम है कि आध तो यहां किया लेने आया मैं तुम्हें लेने आया हूं भाइया अब कोई संबंध नहीं है लेकिन शीता भवी से तो है आपके बगर वह अपनी जान देंगी देती है तो देने दे आप लिए अगर हमसे कोई गलती हो गई है तो हमें माफ कर दी जी है मैं तुम्हें घर लेकर ही जाओंगा भाईया चाहूं तो मैं भी हाथ उठा सकता हूं मगर मैं ऐसा नहीं करूँगा क्योंकि मैं मारूंगा तो चोट भावी को लगेगी तू क्या मारेगा बुज्दिल तू तो आस्पीन का साफ है साफ अब फिर में वहाँ क्या तेरा उस कुल्टा के साथ प्यार का नाटक जगने जाओंगा बन्याओं बट जाओ माँ प्श्टा टार के लाओंगा Göran च प्श्टा टार्वाएं जाओंगा के वहाँ ड़ाओ राई राई जाराभ त्श्टा क्या करता है तू अरे अपने लक्षम्ए जैसे भाई..ब्राद उठा रहे तदा.. तुब यह लक्षमन नहीं पिताजी दुश्मन है दुश्मन इस दत का दुश्मन माँ भेंकी आब रूगा दुश्मन परे क्या बोल रहा है तू माँ ठीक कह रहा हूं पिताजी यह वह जलील भाई है जिसने अपने भाई की पत्नी के साथ जो रिश्टे में इसकी बड़ी भ प्यार में आकर मेरा लायावा हीरों काहर तुझे तोफे में दे दिया एक-एक मिनित राम भाईया जुर्म किसी और ने किया है और आप पाप का नाम लेकर किसी और बेगुनहा को गुनेगार ठेरा रहे हैं इस सारे फसाद की जड़ आपकी ये बहन है ये चोटी है जो हार एक परीन अपने सिता भावी दिया था वह। बैन अमर भाया को नहीं दिया थे वह हार बलकी इसने चुराया था बहल से सबूत हर कर 100 है बता दिय को राम भया के दिमाग में सिता भावी के खिलाफ शक का बीच कैसे बुय था अमन रमीशा भावी को आशा की प्यार की बात सुनायai करता था उस दिन आपने जो कुछ भी सुना बिल्कुल ठीक सुना लेकिन अवर भावी को गारण में इसलिए बुला रहा था ताकि वो उन्हें मुझसे मिला सके अमर ने मुझसे कहा था कि भावी उनकी मा जैसी है और जब तक वो मुझसे पसंद नहीं कर लेती मैं इस घर में बहु बनकर नहीं आ सकते तो फिर तो फिर शादी के दिन मैंने सीता को अमर की गोड में देखा वो क्या था वो धोखा था आपने तस्वीर का सिर्फ एक रुख देखा था दूसरा नहीं क्योंकि उस वक्त उस कम्र में मैं भी उनके सामने मौजूद था जूट बिल्कुल जूट तुम वह नहीं थे यह रहा उसका सबूद जब अमर अपनी भावी को गोड में उठाये था तब मैं वहीं मौजूद था और उनकी तस्वीर उता रहा था हमार अपनी जुद इस चॉन्ड़नी की बतोमें आ कर in mian Maa बेटी की रिश्टे का आपमान किया है, और चॉन्ड़नी तो पैदा होते मर्ग हो नहीं गई बिपटोबिया और सुलिया, जॉलिया, तुने लेगी प्वितरता गजाली दिये तुरह कभी महाफ नहीं करेगा कभी मापने करे गाल जुटे शीदा, शीदा शीदा, शीदा, शीदा सर्द जैसा घर था अपना मंदिल मेरे प्याद था तू जाओ मेरी पूरी हुई न तू पाओ सुपना मेरा दे तुर्फी बाईया वर्दा लिकना सुपी रहे सजना घर अकना जाने कहा वूल वूल मेरे सजना मैं तो चली चांती है घर अकना मैं चली, मैं चली चोड़की तेरा घर अकना मैं चली चोड़की तेरा घर अकना मैं चली तेरा घर अकना मैं चली तेरा अकना मैं चली तेरा अकना लोड़की तेरा अकना उनली बनली इंतो इंतो शीता शीताओ कि राजए दो कि आज इन एू कर दो. प्रुच्च शीता! झेक, बशिमाने दे शीता! नहीं शीता! नहीं! तुम थामय न्यूता रॉइ तुम रखिसे वाभी रखिसे आध। शीता! शीता! अरे रामू! शीता! एक आद्मी एक और तकोए में करफड़े जल्दी आओ! जोशे में किरे एगेैं! रामू! तकोए में किरे नहीं किरें! और क्राश्च देन्न कॉंद इससलों तिन जो जैन्स जैन्स भावी है याभी तुम्हारे बैटे हैं है आंके कुलो तुम्हे तुम्हारे इस बैटे की कि गसम हाद के Director तुम्हें तुम्हे तुम्हारे की कि समा ह Our language सब्सक्राइब भाबies सब्सक्राइब सब्सक्राइब मत कर रहें अचे बाते हैं यहांसों बहुत केपती है इसके कप्रे के लिए सित अपने जान भी दे सकते हैं राम पिता जी पिता जी आपने मुझे राम का नाम तो दिया लेकिन मैं शक के आग में जलकर राम के नाम की इज़त ना रख सका मैंने सीता की पवित्रता पर शक किया लक्षमन जैसे भाई के रिष्टे को गाली थी मुझे माफ कर रहे हैं यह क्या कर रहे हैं बड़ा भाई शक करे गलती करे मारे कुछ भी करे मगर पाउच्छुने का हक सिर्फ छोटे भाई का होता है और आप मुस्ते मेरा यह हक मत चिनना हाँ अरे नहीं हमर मुझे माफ करता मेरे भाई बेटी एक बात को मैंने सारी जिन्दगी जो गलती की वह गलती तूने भी की मैंने अपने पत्नी को उसकी आवकाद से ज्ञादा छूट देने थी और तूने अपने पतिकी भागवान स जादा पूजा कर डाली यहीं हम दोनों कि घिख reopen की तरह होती है बेटी जिसлек मर्द इंजिन की तरह होता हूँ और ड्राइवर की तरह होती है अब अगर ड्राइवर इंजिन को सकी मनमानी करने देंगे एंजन खुद की मनमानी शुरू कर दे तो जिन्दगी जाकर एकसिडन के खड़े में गिर जाएगी इसलिए प्यार से सही मगर एक दूसरी की लगाम थाम की रखनी चाहिए और तब आराम से बिना जटके खायों बेजिन्दगी गाड़ी खुशियों के प्लेटफरम तक पहुंच जाती है और यही है घर-घर की कानी वाकी रहे नाम भागान का और मुख काला हो मैं की बोले सभी बोले यह पहली मर्दा तुमने अकल की बाच चोड़ो जी मुख काला हो शायता का करते हैं